हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel thestudy2.0 पर। फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं अनेकार्थी, समानार्थी और शब्दार्थ के बारे में रिवीजन करेंगे। और ये जो मेरी क्लास है, ये क्लास जो है ये नौ नंबर की क्लास है, क्लास नौ है। इससे पहले आपने अभी तक जो है वीडियो नहीं देखी हो क्लास आठ की या इससे पीछे की, तो यहाँ पर जो है इसी चैनल पर इसका प्लेलिस्ट पड़ा हुआ है हिंदी रिवीजन का, तो वहाँ से जाकर आप पिछली क्लास देख सकते हैं। एग्ज़ाम से पहले आप सारी क्लास देख कर जाएंगे, ठीक है। मैंने इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट टॉपिक आपके लिए करवाए हैं। देखिए, मैंने विलोम भी करवा दिया है, पर्यायवाची भी करवा दिया है, ठीक है। अनेक शब्दों के लिए अन, एक शब्दों के अनेक शब्द भी करवा दिया है। तो ये सभी टॉपिक आप ज़रूर देख कर जाएंगे और यकीन मानिए जो मैं ये टॉपिक आपके लिए शुरू किया हूँ, ठीक है, हिंदी रिवीजन, प्रश्न यहीं से बनेगा, क्योंकि मैंने जितने भी आज तक पूछे गए प्रश्न हैं सभी क्वेश्चनों पर डिस्कस किया है। तो जो भी एग्जामिनर जो है प्रश्न बनाता है तो आए हुए प्रश्न ही लेता है। तो जितने भी आज तक पूछे गए हैं प्रश्न सभी पर मैंने डिस्कस किया है और अच्छे से किया है। जो भी पुराने क्वेश्चन है दस पंद्रह बीस साल के, सभी क्वेश्चनों पर डिस्कस किया है। तो ये वीडियो आपके लिए इम्पोर्टेंट होने वाली है आपकी परीक्षा की दृष्टि से, तो आप ज़रूर देख कर जाएंगे एक बार इस वीडियो को दोस्तों। तो आज चलते हैं, शुरू करते हैं आज अनेक शब्दों जो है अनेकार्थी, समानार्थी और शब्दार्थ के बारे में। और इससे पिछली वीडियो नहीं देखी तो वहाँ पर जाके आप इस चैनल पर देख सकते हैं। तो आइए हम शुरू करते हैं दोस्तों। पहले हम थोड़ा सा जान लेते हैं, इसके बाद हम टेस्ट लगाएंगे, ठीक है, इसके बाद हम रिवीजन करेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपसे इसकी पहले परिभाषा जान लीजिए। परिभाषा सभी को मालूम होगी, ठीक है। अनेक शब्दों जो है अनेकार्थी, अनेकार्थी का मतलब ही होता है अनेक अर्थ। ऐसे शब्द जिनके अनेक अर्थ होते हों उन्हें ही अनेकार्थी कहते हैं। तो क्या हो दोस्तों, ऐसे शब्द जिनके अनेक अर्थ होते हैं उसे ही अनेकार्थी कहते हैं। तो इसमें परिभाषा में आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली, तो आपको पता होगा अनेकार्थी शब्द किसे कहते हैं। तो याद रखना अनेकार्थी, समानार्थी, ठीक है दोस्तों। तो और शब्दार्थ, इसके बारे में हम आज इसमें रिवीजन करेंगे। तो पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें दोस्तों, ताकि हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहे। और इसी चैनल पर हमारी जो है सुबह की जो क्लास आती है करंट अफेयर की, उसको देखना ना भूलें और उसको भी देखें रोज़ सुबह, ठीक है, ताकि आपको करंट अफेयर में कोई दिक्कत नहीं होने वाली। तो दोस्तों आइए पहले शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए, पहला आपका वन लाइनर आपको जानेंगे, फिर इसके बाद हम टेस्ट लगाएंगे क्वेश्चन के माध्यम से, ठीक है, उसके बाद रिवीजन करेंगे क्वेश्चन के माध्यम से। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर आपसे पूछा है सारंग। सारंग अनेकार्थी क्या होता है दोस्तों? जिसके अनेक अर्थ होते हैं। तो सारंग शब्द का अर्थ क्या क्या होता है? देखिए सारंग, सारंग का अर्थ होता है पपीहा भी होता है, कामदेव भी होता है, राजहंस भी होता है, ठीक है, तो याद रखेंगे। आपसे पूछे ये हरि, हरि के क्या क्या अर्थ होते हैं? हरि देखो सर्प को भी बोलते हैं, मेढक को भी बोलते हैं, सिंह, घोड़ा, वानर, हाथी, तो ये सभी क्या हैं? हरि के अनेकार्थी शब्द हैं, ठीक है। आपसे पूछे नग, नग, नग क्या होता है? नग पर्वत भी होता है, ठीक है, पर्वत को भी आप नग कहते हैं अनेकार्थी में, और सूर्य और सर्प ये अनेकार्थी हैं नग के, तो याद रखेंगे। और यहाँ पर जीवन, जीवन देखिए, जीवन जो है जल भी जीवन है, तो आप ठीक है, प्राण भी हमारा जीवन है, पुत्र भी जीवन होता है। तो जीवन के जो अनेकार्थी शब्द होते हैं वो जल, प्राण, पुत्र होते हैं, तो याद रखें। यहाँ पर देखिए मूक, मूक का अनेकार्थी क्या होता है? मूक होता है गूंगा या चुप या विवश, ठीक है, क्या होते हैं मूक, ये मूक के अनेकार्थी शब्द हैं। आज से पूछे कि अर्थ, अर्थ क्या मतलब क्या होता है? अर्थ के अनेकार्थी क्या होता है? अर्थ होता है धन भी होता है, धन, ठीक है, मतलब होता है। कोई अर्थ क्या होता है? कोई अर्थ होता है तो उसका कोई एक मतलब होता है, उसका एक कारण होता है, और अर्थ जो होता है उसको धन भी कहते हैं, तो याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए अंबर, अंबर के जो होते हैं, अंबर, अंबर होता है वस्त्र एक, अंबर को आकाश भी कहते हैं, अंबर मेघ भी होता है, अंबर को हम बादल भी कह सकते हैं, गगन भी होता है, तो ये सब अंबर के अनेक अर्थ हैं, तो याद रखें। अब्ज, अब्ज देखिए, अब्ज आया है, अब्ज मतलब मेघ भी होता है, अब्ज मतलब कमल भी होता है, चंद्रमा भी होता है। तो ये अब्ज जो है, अब्ज के जो अनेक अर्थ होते हैं, क्या क्या होता है? मेघ, कमल, चंद्रमा, मेघ, कमल, चंद्रमा। यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपसे पूछा गया है अर्थ, अर्थ के जो है, जो अर्थ क्या होते हैं, अर्थ, अर्थ का मतलब होता है धन, मतलब, कारण, ठीक है, ये सब अर्थ के अनेक अर्थ हैं। अंक, देखिए अंक क्या जो है, क्या क्या अर्थ होते हैं? अंक होता है एक संख्या में होता है अर्थ, एक अंक होता है गोद, ठीक है, और एक होता है अध्याय अंक, तो याद रखेंगे गोद, संख्या, अध्याय। कृष्ण, कृष्ण जो होता है, कृष्ण जो होते हैं, कृष्ण, कृष्ण के जो अनेक अर्थ क्या क्या होते हैं? एक काला, क्योंकि कृष्ण जो है काले थे, एक सांवले थे, श्याम हो इनका हो जाएगा, ठीक है, मधुसूदन हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन जो, सॉरी ऑप्शन नहीं, यहाँ पर काला हो जाएगा, श्याम हो गया, मधुसूदन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए आप कटाक्ष का आपसे पूछे अर्थ, तो कटाक्ष एक होता है तिरछी नज़र, और ये कहता है आप आक्षेप, ठीक है। और नग, नग का अर्थ होता है, मैंने बताया हाथी भी होता है, तो याद रखेंगे दोस्तों। आइए यहाँ पर कुछ और हैं, यहाँ पर देखिए, ठीक है, आपसे पूछा गया है कि पानी, पानी का आपको सभी को पता होगा, पानी, पानी का जो अर्थ होता है चमक भी होता है। क्या होता है? चमक, इज्जत भी होता है, पानी पानी होना, ठीक है, इज्जत, ठीक है, जल। तो ये क्या होते हैं? पानी के जो है अर्थ होते हैं। यहाँ पे देखियो सुसज्जित कक्ष का जो अर्थ क्या होता है अनेकार्थी में बैठक। लक्ष्य, देखिए लक्ष्य के क्या हो गया, अनेकार्थी शब्द होते हैं। लक्ष्य एक लक्ष्य क्या होता है? एक हमारा उद्देश्य होता है किसी लक्ष्य को पाने के लिए। एक क्या होता है? निशाना होता है, ठीक है, एक निशाना हमारा लक्ष्य होता है और एक उद्देश्य होता है। तो लक्ष्य के अनेक अर्थ हैं, क्या क्या हुए अर्थ? निशाना और उद्देश्य। सुधा, यहाँ पे सुधा के अनेक अर्थी शब्द में क्या क्या होगा? सुधा, सुधा एक होता है अमृत, अमृत को हम सुधा बोलते हैं, और एक पानी होता है। तो क्या हो, क्या हुआ? अमृत और पानी, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर देखो अनेकार्थी शब्द के समूह कौन कौन से हैं? एक अंग होते हैं और एक अवयव होते हैं, एक अंश होते हैं, एक शरीर होते हैं। तो इस शरीर जो है इसके अनेकार्थी शब्द हैं। यहाँ पर देखो कर, वर्ण, अर्क, ये एक ही समूह के अनेकार्थी शब्द हैं, ठीक, एक ही समूह में आते हैं। यहाँ पर देखिए वस्त्र और अंबर और आकाश, ये सब एक ही अनेकार्थी शब्द हैं। शराब, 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 ठीक है, शराब, शहद, मधु, ठीक है, यहाँ पर अनेकार्थी शब्द दिए गए हैं, तो याद कर लेना सभी को, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर देखो कनन, कांतार, मही, महावीर, तात, पूंज, पिता, ये एक ग्रुप के हैं और ये एक समूह के हैं और ये एक एक समूह के हैं, तो याद रखेंगे। यहाँ पे देखिए दुज, दुज मैंने पर्यायवाची में आपको पढ़ाया था अच्छे से कि दुज, दुज के अर्थ होते हैं एक दांत होता है, एक पक्षी होता है, क्योंकि दांत दो बार आते हैं तो दुज हो गया। पक्षी भी होता है दुज, अंडज भी होता है, प्राणी, ब्राह्मण, चंद्रमा, ये दुज के अनेकार्थी शब्द होते हैं, तो याद रखेंगे दोस्तों। यहाँ पे देखिए खर, खर, ठीक है, खर एक होता है गधा की बोलते हैं खर, एक तिनका को भी बोलते हैं, ठीक है, एक राक्षस को भी बोलते हैं, दुष्ट और प्रखर को भी हम खर बोलते हैं। नग, नग होता है, नग एक हाथी को बोलते हैं, और नग एक पहाड़ होता है तो पर्वत को भी बोलते हैं। सर्प और बादल और वायु, ठीक है, ये नग के अर्थ होते हैं। गौ, देखिए गौ, गौ को हम गाय बोलते हैं, गाय हो गया। गौ को नदी भी बोलते हैं, ठीक, गौ नदी, ठीक है। इंद्रियां होती हैं, तारे, आकाश, पृथ्वी, इंद्र, वज्र, वाणी, ठीक, सरस्वती माता, गो मतलब गो माता, जल, दिशा, सांड, बैल, ये सब गो के हैं, ठीक, सांड, बैल, चंद्रमा, घोड़ा, संख्या नौ, ठीक है, ये किसके हैं? गो के अनेकार्थी शब्द हैं। अब्ज, अब्ज का मतलब अर्थ होता है कमल, चंद्रमा, शंख, कपूर, ठीक है, क्या होते हैं अब्ज के अनेक अर्थी में? तो अब्ज के जो अनेक अर्थ होते हैं क्या क्या? कमल होता है, चंद्रमा होता है और शंख और कपूर होता है, तो याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए पतवार, पतवार में कर्ण आता है, कुंती पुत्र आते हैं, पतवार, कान, ठीक है, और समकोण त्रिभुज में सबसे जो बड़ी भुजा होती है उसे भी हम बोलते हैं पतवार। तो ये पतवार के जो अर्थ हैं, ठीक है, अनेकार्थी शब्द में, तो याद रखेंगे। यहाँ पर अभी आपने देखा पानी, पानी के जो अनेक अर्थ में क्या आता है, पानी के इज्जत आता है, ठीक, चमक, जल और लज्जा, वर्षा, ठीक है, और स्वाभिमान, वन, ये सब पानी के अनेक अर्थ हैं। अंबर, अंबर का जो होता है वस्त्र होता है, आकाश होता है, बादल होता है, गगन, ठीक है, और कपास एक इत्र मेघ होता है, पहाड़ होता है, अटल होता है, निश्चित चल होता है। तो ये सब किसके हैं? अचल के, क्योंकि पहाड़ अचल है, एक जगह टिका हुआ है, अटल होता है, ठीक है, निश्चल होता है। तो ये सब किसके हैं? अचल के। द्विज, अभी बताया मैंने, द्विज का जो अनेक अर्थी शब्द होते हैं वो अंडज होते हैं, प्राणी होता है, पक्षी होता है, ब्राह्मण होता है, चंद्रमा और दांत होता है। सारंग, सारंग के जो अनेक अर्थी क्या होते हैं? बादल होता है, कोयल होता है, धनुष, चातक, भंवरा, मोर, सोना, ये सभी किसके हैं? सारंग के हैं। तो याद रखेंगे दोस्तों। यहाँ पर देखिए पानी, अभी भी पानी का हमने पढ़ा है तो इसको देख लेना पानी, ठीक है। विधि, विधि क्या होता है? एक विधाता होता है, एक विधि होती है कानून, ठीक है, कानून भी विधि है। ब्रह्मा, ब्रह्मा, ठीक है, ये ब्रह्मा भी विधि का अनेकार्थी शब्द है। यहाँ पर व्यवस्था, किस विधि से व्यवस्था ठीक की जाए वो विधि व्यवस्था वाली, ठीक है। तरीका होता है एक विधि, एक अवधि होता है। तो ये सभी किसके हैं? विधि के। अमृत के अभी मैंने बताया, अमृत जो होता है जल भी होता है, ठीक है, और स्वर्ग होता है, दूध, अन्न, पारा, ये सब अमृत के हैं। अर्क, अर्क देखिए, अर्क के अनेक अर्थी क्या होता है? ब्रह्मा होते, विष्णु होते हैं। अर्क माने तांबा भी होता है इसका अर्थ, काढ़ा होता है, सूर्य होता है, मदार का पौधा, इंद्र इस फटीक भी होता है। तो यहाँ पर याद रखेंगे पत्र का, पत्र में होता है पत्ता एक, ठीक है, एक चिट्ठी होती है, पत्र एक कागज होता है इसका अर्थ, पंख भी होता है, समाचार पत्र भी होता है, धातु का पत्थर भी पत्र होता है। तो याद रखेंगे दोस्तों। अब आइए दोस्तों, अब हम बात करते हैं नेक्स्ट। यहाँ पर आपसे पूछा गया है, बताइए फल, फल क्या बताया? फल के अनेकार्थी क्या होते हैं? तो फल में जो होगा दोस्तों वो होगा परिणाम। क्या होता है? जैसे आपसे बोला जाए कि फल नहीं मिला तो फल मतलब परिणाम, परिणाम होता है, ठीक है। फल एक लाभ होता है, फल मिलना एक लाभ होता है, एक परिणाम होता है। एक फल होता है मेवा, एक प्रभाव होता है, किसी फल पर क्या प्रभाव पड़ा, ठीक है।
और एक होता है रसयुक्त। फल क्या होता है? एक रसयुक्त होता है, एक कर्मयुक्त के आधार पर रस मिलता है, फल मिलता है, तो वो हो गया कर्मयुक्त। कैसे तुम्हारे कर्म हैं तो उस हिसाब से फल, वो वाला एक फल, ठीक है। और एक शस्त्र या अग्रभाग, ठीक है, तो होगा फल। यहाँ पर देखिए घन, घन जो होता है बादल, घना, और एक भारी हथौड़ा भी, उसको भी घन बोलते हैं। और किसी संख्या को उसी संख्या में दो बार गुणा करने का जो गुणनफल होता है उसे भी हम क्या बोलते हैं? घन बोलते हैं, तो याद रखेंगे। और एक यहाँ पर रस, रस एक अर्क होता है, एक रूप होता है, एक पानी होता है रस, ठीक है, पानी एक स्वाद तत्व निचोड़ भी होता है रस का अनेक अर्थ। और आनंद, ठीक है, धातु का भस्म, ये सभी किसके हैं? रस के, तो याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों, दू वर, वर, वर के अनेक अर्थ क्या होते हैं? वर किसको बोलते हैं? दूल्हा, ठीक है, श्रेष्ठ, दूल्हा श्रेष्ठ है, वर्ण करने योग्य को भी वर का अर्थ होता है, और वरदान भी होता है, ठीक है। पति, पति क्या होता है? पति भी वर का अनेकार्थी शब्द है, और आशीर्वाद भी वर का अनेकार्थी शब्द है, तो याद रखेंगे दोस्तों, ठीक है। अनुशीलन सामग्री से जो अनेकार्थी क्या क्या हैं? अंबर, अंबर जो होता है, अंबर के अनेक होते वस्त्र होते हैं, ठीक है। अनोश, कपास, अभ्रक, बादल, ये अमृत, इस किसके हैं? अंबर के। अमृत होता सुधा, जल, घी, अन्न, मुक्ति, पारा, सोना, ये किसके? अमृत के। अही, अही होता है सर्प का, राहु का, पृथ्वी का, सूर्य, दुष्ट और वृत्रासुर, ये किसके हैं? अही के। दोस्तों याद रखेंगे। आइए यहाँ पर देखिए आराम, आराम तो समझते हैं ना, आराम आपको कहाँ मिलता है? वाटिका में, तो आराम के अर्थ होते हैं, आराम के अर्थ वाटिका होता है। और सुविधा कहाँ मिलती है आपको? आराम से, तो आराम का अर्थ भी सुविधा होता है। राहत भी आराम होता है, विश्राम करना इससे भी आराम होता है। तो आराम के अर्थ क्या क्या हुए? वाटिका हो गई, सुधा सुविधा हो गई, राहत हो गई, विश्राम हो गया। ऐसे आप रिलेट करके आप याद करेंगे, ठीक है। अंकोर, ठीक है, अंकोर कहेंगे नहीं कोर में उठाना, कोर मतलब गोद, भेंट, फिर भेंट, भेंट रिश्वत भी होता है अंकोर का, ठीक है। कलेवा और दोपहरी, ये सब किसके हैं? अंकोर के अनेक अर्थ होते हैं। अम्ब, अम्ब होता है आम का वृक्ष या फल या माता भी होता है अम्ब, अम्ब माता भी होता है और अम्ब दुर्गा भी होता है, कहते नहीं अम्बा, अम्बा, तो वही अम्ब, अम्ब माने माता, अम्ब माने दुर्गा, ये अम्ब के अनेक अर्थ आते हैं इनसे।
अचल, अचल के, अचल कौन है? पहाड़ है और अटल भी है। अचल है तो अटल है, निश्चल है मतलब एक धड़ा टिका हुआ, तो ये पहाड़ के हैं, ठीक है, किसके? अचल के हैं अनेक अर्थ। अदिति, अदिति होता है देवताओं की माता, पृथ्वी और प्रकृति, ये अदिति के अनेक अर्थ हैं। अर्क, सूर्य, आंक, इंद्र, तांबा, विष्णु, आशव, ये सब किसके हैं? अर्क के, तो याद रखेंगे। यहाँ पे बोला गया अरुण लोचन, अरुण लोचन के अनेक अर्थ क्या क्या होते हैं? लाल होता है, क्या होता है दोस्तों? लाल नेत्र भी होता है अरुण लोचन का। कबूतर होता है, कोकिल, ये किसके होते हैं? अरुण के, लोचन के, याद रखना। यहाँ पर दोस्तों देखिए आपसे पूछा गया है अरुणव, अरुणव के कौन कौन से अर्थ होते हैं? अरुणव होता है समुद्र का, सूर्य का और इंद्र का, ये किसके अर्थ हैं? अरुणव के। और अर्भ के, अर्भ होता है बालक, शिष्य, शिशिर और साग पात, ये किसके हैं? अर्भ के। अस्म, अस्म पत्थर होता है, पर्वत होता है, बादल, ये किसके हैं अनेक अर्थ? ये होते हैं अस्म के, ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों, अस्म के, पत्थर, पर्वत, बादल। अली, अली के क्या क्या अर्थ होते हैं? अली हम लोग क्या बोलते हैं? भंवरा को, ठीक है, भंवरा को अली बोलते हैं। बिच्छू भी अली अर्थ होता है और भ्रमरी भी होता है, पंक्ति भी होता है, बांध और सेतु, ये अली के अर्थ हैं। और उरी, उरी में हो जांग होता है, विशाल होता है, ज्येष्ठ, ये उरी के अनेकार्थी होते हैं। उर्मी के लहर होता है, दुख, शिकन, कपड़े की सिलवट, ठीक है, तो इसको भी हम क्या बोलते हैं? उर्मी के अनेकार्थी बोलते हैं। कपि, कपि आप समझते हैं, कपि होता है बंदर, हाथी को भी बोलते हैं कपि, और सूर्य, ठीक है, तो कपि के अनेक अर्थ में ये आते हैं, बंदर, हाथी, सूर्य। दोस्तों याद रखेंगे। यहाँ पर देखें पूछा गया है कि कपिल, कपिल में क्या क्या आते हैं? अग्नि आता है, कुत्ता आता है, चूहा, शिलाजीत, शिव, वानर, सूर्य, विष्णु और मटमैला, सफेद या मुनि, ये सब कपिल के अनेक अर्थी शब्द हैं, ठीक है। कलधौत, कलधौत, कलधौत में आता है सोना, चांदी, ठीक है, सुमधुर, सुंदर, धुला हुआ, ये सब किसके हैं दोस्तों? ये है कलधौत के। कलापिनी, कलापिनी के क्या होते हैं? मोरनी होती है, क्या दोस्तों? मोरनी और रात्रि, क्या सब किसके हैं अनेकार्थी? ये मोरनी और रानी किसके हैं? कलापनी के। कली, कली का क्या होता है? विवाद होता है। शिव, पाप, युद्ध, दुख, एक युग, वीर, ये कली के अनेकार्थी सब हैं। कशिपु, कशिप के क्या होता है? तकिया होता है। क्या होता था? तकिया होता है, बिछौना होता है, अन्न होता है, भात, आसन, कपड़ा, प्रहलाद के पिता, ये क्या होते हैं? कपिशु के अनेकार्थी शब्द होते हैं। दोस्तों याद रखें, यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि बताइए कांत, कांत के कौन कौन से होते हैं? पति होता है, श्री कृष्ण भी होते हैं कांत, विष्णु का अर्थ भी होता है, चंद्रमा, शिव, बसंत और ऋतु और कार्तिकेय, ये सब कांत के अनेकार्थी शब्द हैं। केहर, केहर होता है सिंह और घोड़ा का एक जो होता है, एक घोड़ा और केहर जो होते हैं वो केहरी के एक जो है अनेकार्थी शब्द हैं। कोष के बारे में पूछे आप तो कोष जो होता है खजाना होता है, ठीक है, म्यान भी होता है, डिब्बा भी कोष होता है, और एक तो शब्दकोश आप समझते हैं, इस, इसके ये अनेकार्थी शब्द होते हैं। कलत्र, ठीक है, स्त्री, नितंब और किला, ये सब कलत्र के अनेकार्थी शब्द हैं। दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट देखिए, आपसे पूछा गया है कालापी, कलापी के कौन है? मोर है, कोयल है और तरकश बंद है और बट वृक्ष है, ये सब कलापी के अनेकार्थी शब्द हैं। गो, गो गाय, पृथ्वी, दिशा, माता, सरस्वती, इंद्रियां और वाणी, ये सब गो के अनेक अर्थी शब्द होते हैं। घन, आपसे बताया घन होता है, एक हथौड़ा होता है, एक घन बादल होता है, एक घना होता है घन, ठीक, एक किसी संख्या का उसी संख्या में दो बार गुणा करने का गुणनफल होता है, उसे भी हम सन वो घन कहते हैं। तो ये सब याद रखना। चपला, चपला हम क्या कहते हैं? चपला के अनेक अर्थी क्या क्या होता है? एक बिजली होता है, एक लक्ष्मी होता है, एक चंचल स्त्री होता है। तो बिजली, लक्ष्मी, चंचल स्त्री, ये सब चपला के अनेकार्थी हैं। चक्री, चक्री किसके हाथ में चक्र होता है? विष्णु। तो विष्णु और कुम्हार दोनों के पास एक चक्र होता है। तो चक्री किसके अर्थ होते हैं अनेकार्थी? विष्णु और कुम्हार के, याद रखेंगे। जया, जया, जया से याद रखेंगे दुर्गा, ठीक है, पार्वती, पताका, हरि, दूब, ये किसके जो है अनेकार्थी है? ये जया के अनेकार्थी शब्द में आते हैं। आइए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर आपसे पूछा गया है जलज, जलज, जलज के अनेकार्थी जल कमल होता है और शंख भी होता है, मोती होता है, शेवार होता है, चंद्रमा और मछली, ये सब शंख के अनेकार्थी हैं। जात रूप का होता है जात रूप, ठीक है, धतूरा और सोना, धतूरा और सोना जो है वो जाति रूप के अनेकार्थी हैं।
जीवन, जीवन देखिए, पानी, जिंदगी, प्राण, जल, पुत्र, गंगा और आजीविका, ये किसके अनेकार्थी हैं? ये जीवन के हैं। ताल, ताल क्या होता है? तालाब होता है, ठीक, ताल नहीं बोलते तालाब, ठीक है, ताल, तो ताल है, तालाब का अनेकार्थी, ताल के क्या होते हैं? तालाब होता है, ताड़ का वृक्ष होता है और संगीत का संयमक होता है, संकेत, ठीक। नेक्स्ट देखिए, दुर्दुम, ये मेढक और बादल के अनेकार्थी होते हैं। और द्रोण के कौवा, दोना और द्रोणाचार्य, कौवा, दोना, द्रोणाचार्य, ये किसके होते हैं? द्रोण के अनेकार्थी होते हैं। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया अंडज प्राणी, ठीक, ये द्विज के अनेकार्थी हैं। पक्षी भी होता है और ब्राह्मण भी होता है, क्षत्रिय, वयस, दांत और चंद्रमा, क्षत्रिय, वयस, दांत और चंद्रमा और प्राणी, पक्षी, ठीक है, अंडज प्राणी, ये सभी द्विज के अनेकार्थी होते हैं। आइए दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा धनंजय, धनंजय के क्या क्या अनेकार्थी शब्द होते हैं? धनंजय के आपसे पूछा गया है तो दुर्जन होता है। क्या होता है दोस्तों यहाँ पर? दुर्जन, अग्नि, चित्रक, वृक्ष, अर्जुन, विष्णु, ये होते धनंजय के। नंदनी के, नंदनी के अनेकार्थी शब्द में आते हैं गंगा आती है, उमा, पुत्री आती है, नंदन, ठीक, ननंद आती है, ननंद भी नंदनी आती है, काम धेनु की बछिया, तो ये भी आती है नंदनी, ठीक है, नंदनी के अनेकार्थी हैं, ठीक है। और नलिनी, नलिनी आपसे पूछा गया तो कमलिनी और नदी, ये दो अनेकार्थी शब्द नलिनी के हैं। और नीलकंठ, नीलकंठ के अनेकार्थी क्या आते हैं? मोर आता है, ठीक है, और शिव आते हैं, शिव का भी अनेकार्थी नीलकंठ होता है, क्योंकि गले में उनका जो नीला नीला विष है यहीं से आ, आया है नीलकंठ। और एक पक्षी विशेष है नीलकंठ, ठीक है, एक पक्षी का नाम है तो पक्षी भी हो सकता है अनेकार्थी शब्द में। परिकर, परिकर जो हो वो होता है अनेकार्थी कमरबंद, ठीक है, और परिवार, समूह, नौकर, चाकर, ये सब परिकर हैं। पयोधर, पयोधर के अनेकार्थी शब्द क्या आते हैं? बादल आता है, स्तन आता है, पर्वत और तालाब, पर्वत और तालाब, ये पयोधर के हैं। पानी में क्या आते हैं? जल, मैंने डिस्कस किया, चमक, सम्मान भी, ठीक है, वर्षा, इज्जत और लज्जा, ये सब पानी के अनेकार्थी शब्द हैं। आइए दोस्तों यहाँ पर देखें, आपसे पूछा गया है कि बताइए पिंजर, ये पिंजरा होता है, अस्थि पंजर, पीला और सोना है, ये पिंजर के हैं। फल, मैंने फल के बारे में भी आपको बता दिया, मेवा होता है, एक परिणाम होता है फल, एक लाभ होता है, एक वस्त्र का अग्रभाग भी फल कहलाता है, तो याद रखना शस्त्र, ठीक। रसा, रसा, रसा पृथ्वी होता है, जीव होता है और शोरबा, पृथ्वी शोर, पृथ्वी जीव शोरबा, ये रसा का पर्याय अनेकार्थी शब्द है रसा, ठीक है, पृथ्वी और जीभ और शोरबा। यहाँ पर देखें दोस्तों, आपसे पूछा कि माधव, वसंत ऋतु, विष्णु, श्री कृष्ण, वैशाख महीना, यह मिहिर, मिहिर क्या सूर्य होता है, बादल होता है, हवा, चंद्र और आँख, ये मिहिर के अनेकार्थी शब्द में आते हैं। रंभा, रंभा के अनेकार्थी एक अप्सरा आती है, एक अप्सरा भी होता है रंभा का अनेकार्थी शब्द, और एक केला भी होता है और एक वैश्या भी होता है। तो रंभा के क्या क्या अनेकार्थी होते हैं? एक अप्सरा, केला और वैश्या, ठीक है। रेस, रस, रस में देखिए रस एक स्वाद होता है, स्वाद रस लेंगे, स्वाद एक सार होता है और आनंद आता है रस से, ठीक है। और जल, जल तो पता ही है रस है, ठीक है। औषधि का जो अर्क होता है उसका भी अर्थ होता है, ठीक है। यही रस से के सब अनेकार्थी शब्द हैं। यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है रसाल, क्या दोस्तों पूछा गया रसाल आम का होता है, आपने पढ़ा पर्यायवाची में पढ़ा होगा, ठीक है। ईख और रसीला मीठा, ये किसके, ये किसके हैं अनेकार्थी शब्द? ये होते हैं रसाल के। वन के क्या होते हैं? जंगल होता है, पानी भी होता है, ठीक है। भवन और वाटिका, ये सब वन के अनेकार्थी शब्द हैं। वर, वर के होता है दूल्हा, आशीर्वाद और श्रेष्ठ और वरदान, ठीक है, ये सब दूल्हा के अनेकार्थी शब्द हैं। विहंग और विहंग, ठीक है, विहंगम, विहंग और विहंगम, ये पक्षी, चंद, बादल, वायु, विमान, सूर्य, चंद्रमा, तारागण, देवता, ये सब किसके हैं? विहंग और विहंगम के। यहाँ पर देखिए शिव का पूछा आपसे, शिव के क्या होते हैं? कल्याण होता है, क्योंकि शिव जी बहुत कल्याण करते हैं। तो शिव किसका अनेकार्थी? कल्याण। महादेव, ठीक है, महादेव पकता है। मंगल, सब मंगल मंगल होगा, तो शिव का अनेकार्थी है ये मंगल भी। भाग्यशाली, ठीक है, तो ये भी शिव का अनेकार्थी शब्द है। सूर, सूर, सूर क्या होता है? वीर होता है, सूरवीर, सूरवीर, ठीक है, वीर, योद्धा, विष्णु और सिंह, ये सूर के, सूर, सूर के अनेकार्थी शब्द में आते हैं।
आइए दोस्तों यहाँ पर बात करिए, यहाँ पर सारंग के बारे में आपसे पूछा है। सारंग, छाता, तालाब, कमल, गहना, भंवरा, चंद्रमा और कपूर, स्त्री, फूल, श्री कृष्ण, रात्रि, समुद्र, वाण और पानी, ये सब किसके हैं? सारंग के। तो ये सभी सब याद रखेंगे, एक बार रिवीजन जरूर करेंगे क्लास को, ठीक है, इस पूरे क्लास को। आइए दोस्तों अब हम शुरू करते हैं, क्वेश्चन पर रिवीजन करते हैं। आज का क्वेश्चन जानते हैं, ठीक, कौन-कौन क्वेश्चन आपसे बन सकते हैं। जो भी आए हुए प्रश्न हैं सभी प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। और अभी तक आप नए चैनल पे हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए दोस्तों अब हम बात करते हैं अनेकार्थी शब्द के बारे में, वहाँ से प्रश्न रिवीजन करते हैं और सभी लोग इसका आंसर ज़रूर देना, ठीक है। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा पहला है, आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सारंग का अर्थ नहीं है। तो सारंग का अर्थ नहीं है, देखिए प-, पपीहा भी होता है, कामदेव भी होता है, राजहंस भी होता है, लेकिन शहद नहीं होता। ऑप्शन नंबर बी सही है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर दो। और आपसे पूछा गया है कि बताइए सर्प, मेढक, सिंह, घोड़ा, वानर, हाथी, ठीक है, को समझाने वाला शब्द कौन सा है? तो हरि है, ठीक है। देखिए पशु भी होता है, शिव भी होता है, कपीस भी होता है, लेकिन ये हरि नहीं होता है। नग, नग का, नग का अनेकार्थी शब्द नहीं है पूछा है। पर्वत होता है नग, ठीक है, और सर्प भी होता है, शूर भी होता है, लेकिन हाथी इसका राइट आंसर है, हाथी नहीं है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है और पूछा गया है कि जल, प्राण, पुत्र किस शब्द का अनेकार्थी है? तो ये जो है जीवन के होते हैं, ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूक का अनेकार्थी शब्द कौन सा नहीं है? तो मूक का जो नहीं है, देखिए मूक, मूक क्या होता है? गूंगा होता है, ठीक है, चुप भी होता है, लेकिन विवश और शांत जो है ये आपका राइट आंसर है, ये नहीं है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है और पूछा गया आपसे कि कौन सा शब्द अनेकार्थी है? कौन सा है शब्द अनेकार्थी है? तो जो अर्थ होता है यही अनेकार्थ है, अनेकार्थक है शब्द है, ठीक है। यहाँ पे देखिए निम्न में कौन सा शब्द अनेकार्थक है? तो कौन सा शब्द अनेकार्थक है? तो वो है अंबर, ठीक, ऑप्शन नंबर जो सी है ये राइट आंसर है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, आपसे पूछा गया है कि बताइए अनेकार्थी शब्द अब्ज के गलत विकल्प का चयन करें, जो नहीं है वही आपका सही होगा। देखिए चंद्रमा होता है, कपूर होता है, शंख होता है, लेकिन मेघ नहीं है, तो मेघ इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित शब्दों में से एक का अर्थ धन, मतलब, कारण और आगे क्या होगा और इसके अर्थ क्या होंगे, तो होगा अर्थ। ऑप्शन नंबर जो सी राइट आंसर है। आगे देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगर आपसे पूछे कि अंक शब्द के अनेकार्थी शब्द समूह का चयन करें तो अंक क्या होता है? मैंने बताया अंक होता है, गोद होता है, एक संख्या होती है और एक अध्याय होता है। तो जो ऑप्शन नंबर बी है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनेकार्थी शब्द का जो कृष्ण के लिए निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन किया। कृष्ण, कृष्ण काला होता है, मैंने बताया, श्याम होते हैं, ठीक है, और जो होता है वो होता है मधुसूदन। तो ये तीनों इसके सही अर्थ हैं, कौन नहीं है पूछा, गलत है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित शब्दों में से एक का अर्थ तिरछी नज़र तथा आक्षेप होता है, ठीक है, तो किसका होता है? ये होता है कटाक्ष का, ऑप्शन नंबर डी सही है। आगे देखिए दोस्तों नेक्स्ट की बात करते हैं और आपसे पूछा गया है कि बताइए अनेकार्थी शब्द नाग, नाग का निम्नलिखित में से क्या अर्थ है? तो नाग जो होता है वो हाथी का होता है अनेकार्थी शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, और आपसे पूछा गया है कि बताइए कि अनेकार्थी शब्द पानी के लिए निम्नलिखित में से गलत कौन है? तो पानी, सभी पानी के हैं, कौन सा पानी का नहीं आपसे पूछा है। तो पानी देखिए इज्जत भी होता है, चमक और जल, लेकिन संजीवनी नहीं है, तो option number C right answer है। आगे देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर पंद्रह कि नीचे दिए गए काले अक्षर वाले शब्द का अनेक अर्थ शब्द लिखिए। आजकल के घरों में एक सुसज्जित कक्ष आवश्यक होता है, तो कौन सा होता है? इसके अनेकार्थी क्या होगा? बैठक, ठीक। लक्ष्य का अनेकार्थक शब्द क्या होगा? लक्ष्य। लक्ष्य एक निशाना होता है, एक उद्देश्य होता है, तो ऑप्शन नंबर जो ए है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन सुधा का बताइए। तो सुधा का जो अनेकार्थक शब्द आपसे पूछा गया कि बताइए सुधा का क्या होगा दोस्तों, तो बताइए दोस्तों इसका आंसर आप दीजिए आप इसका सुधा का। तो सुधा का पूछा है क्या होगा, तो सुधा का जो होगा वो होगा अमृत और पानी इसमें, तो ऑप्शन नंबर जो बी है राइट आंसर है। क्या है दोस्तों? बी इसका राइट आंसर है, अमृत और पानी ये होते हैं सुधा के। तो याद रखेंगे दोस्तों किसके होते हैं? सुधा के अनेकार्थी शब्द में आते हैं अमृत और पानी। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह आपसे पूछा गया है कि अनेकार्थी शब्द समूह का पहचान कर चिन्हित कीजिए। तो क्या होगा? ये होगा यहाँ पर जब एक अनेकार्थिक शब्द पहचानिए यहाँ पर, तो जो ऑप्शन नंबर बी अंग, अवयव, अंश और शरीर, ये इसका राइट आंसर है, ठीक है। समूह है इसके, एक ही है, ठीक, याद रखेंगे। और क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, आपसे पूछा गया है कि आप बताइए एक शब्द के अनेकार्थी नहीं है, तो जो अलग होगा वही आपका राइट आंसर होगा। तो देखिए कर और वर्ण और अर्क ये सब एक हैं, लेकिन लज्जा इसका राइट आंसर है, सबसे अलग है लज्जा। तो याद रखेंगे दोस्तों, क्या राइट आंसर है, लज्जा, ठीक है। यहाँ पर आप देखें क्वेश्चन नंबर आपसे 20 पूछा गया है कि जिन इनमें जो दिए गए शब्दों में जिनमें तीन अनेकार्थक शब्द की श्रेणी में आते हैं, जो एक शब्द इस श्रेणी में नहीं आता वही आपका उत्तर होगा। तो इसका जो आंसर देना है, तो देखिए दोस्तों, देखिए आपसे पूछा गया है कि अंबर, आकाश और वस्त्र ये एक श्रेणी में आते हैं, ठीक है। तो जो डी इसका राइट आंसर है, ये अलग होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपसे पूछा गया है ये वाला क्वेश्चन नंबर 21, मधु और शहद, ठीक है दोस्तों, और शराब, ये एक ही श्रेणी में आते हैं, दूध अलग होगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 है, और आपसे पूछा, देखिए क्वेश्चन नंबर 22, इंद्र और सिंह और सूर्य ये एक श्रेणी में आते हैं, ठीक है, ये एक श्रेणी में आते हैं। अलग क्या होगा आपका, अलग जो होगा वो होगा ब्राह्मण, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, आपसे पूछा है, देखिए यहाँ पर बल, सेना और शक्ति, ठीक है, ये इसके जो है एक ही श्रेणी में आते हैं, लेकिन जो सजा है वो आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर पूछा है, देखिए पानी, ठीक है, ये जो मोती है ये पानी का अर्थ है, लेकिन यहाँ पर तात, पिता और पुंज ये इसके सब एक श्रेणी में आते हैं, लेकिन जो मोती है ये पानी का अर्थ देता है, ठीक है, अनेकार्थी है। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा कौन सा शब्द अनेकार्थी नहीं है, तो सह, कौन सा, कौन सा सबसे अलग है, तो देखिए कनक, महावीर और अनंत ये सभी एक श्रेणी में आते हैं, हत्या आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 26 है, आपसे पूछा है द्विज के अनेकार्थी शब्द निम्नलिखित में से कौन सा एक शब्द नहीं आता है, तो द्विज, द्विज होता है दांत, ठीक है, राइट है, और ब्राह्मण भी होता है, पक्षी भी होता है, लेकिन विदेह नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट कौन सा शब्द अंबर का अनेकार्थी है, अंबर, तो अंबर का अनेकार्थी कौन है, गगन, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट देखिए दोस्तों, और आपसे पूछा गया है कि बताइए अचल शब्द का अर्थ है अचल, अचल शब्द का अर्थ है स्थिर, और दूसरा अर्थ आपसे पूछा है तो दूसरा होता है निश्चल। क्या होता है? दुश्चल, निश्चल। तो याद रखें बीस राइट आंसर है। कौन सा शब्द द्विज का अनेकार्थी शब्द नहीं है पूछा है। द्विज क्या होता है? द्विज होता है दांत भी होता है, ठीक है, चंद्रमा भी होता है, पक्षी भी होता है, लेकिन सिंह इस श्रेणी में नहीं आता है। आइए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीस है, आपसे पूछा गया है कि चंद्रमा और ब्राह्मण के लिए एक शब्द बताइए, तो अनेकार्थी में, तो चंद्रमा और ब्राह्मण जो होते हैं वो किस में आते हैं? द्विज में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है राइट आंसर है, और दांत भी इसी में आता है। नेक्स्ट देखिए, अवगुंठन का अर्थ क्या होता है? अवगुंठन मतलब क्या होता है? घूंघट, ठीक, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस है और आपसे पूछा गया है कि ऐषणा का अर्थ क्या होता है? तो अभिलाषा होता है, ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट, दैवज, दैवज्ञ का अर्थ क्या होता है? दैवज्ञ, दैवज्ञ होता है ज्योतिषी, ऑप्शन नंबर बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, द्विज के अनेकार्थी शब्द आपसे पूछे हैं, द्विज, द्विज के पूछे हैं, तो द्विज में आपसे पूछा गया दोस्तों द्विज, तो द्विज के जो अनेकार्थी शब्दों में आते हैं क्या आते हैं? पक्षी भी आता है, नहीं आता पूछा आपसे, तो पक्षी आता है, ब्राह्मण आता है, दंत आता है, लेकिन जो विदेह नहीं आता है, तो इस श्रेणी में विदेह सबसे अलग है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, गो का अर्थ आप नहीं है, तो कौन? देखिए गो के अनेकार्थी कौन है? नहीं है, वही आपका राइट आंसर होगा। तो देखिए गाय भी होगा और इंद्री भी होगा और नदी भी होगा, लेकिन गज ये गो का जो समानार्थी जो है समानार्थक नहीं है, अनेकार्थी शब्द नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखिए, आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित शब्दों में से एक अर्थ पतवार भी है, तो पतवार किसका होगा? पतवार होगा कर्ण का, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसमें जो बी है यो राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपसे पूछा गया पानी का भी अर्थ देता है, कौन सा शब्द पानी का अर्थ देखा है तो देता है? तो देखिए दोस्तों पानी, ये पानी के अनेकार्थी शब्द में कौन आता है, ठीक है, तो वही आपका राइट आंसर होगा। तो वन ऑप्शन नंबर जो बी है राइट आंसर है। आगे देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तीस है और आपसे पूछा गया है कि बताइए निम्नलिखित में से विकल्पों में से मत्सर शब्द का अनेकार्थी रूप नहीं है। तो देखिए कौन नहीं है, तो जो क्रोध होगा ये इसका रूप है, ठीक है, इस श्रेणी में आता है, द्वेष भी आता है, ईर्ष्या भी आता है, लेकिन राग जो है इस श्रेणी में नहीं आता है। नेक्स्ट देखिए सर्प, मेघ, हिरण किस शब्द की अनेकार्थी हैं? तो ये जो है सारंग के अनेकार्थी हैं, इस ऑप्शन में जो ए है वो राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चालीस आपसे पूछा गया है कि स्वर्ग, पृथ्वी, सूर्य किस शब्द के अनेकार्थी हैं? तो स्वर्ग जो पृथ्वी और सूर्य हैं ये जो है गो के, गो के अनेकार्थी शब्द हैं। ये ऑप्शन में जो बी है राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है प्रतिष्ठा, जल, चमक किस शब्द के अनेकार्थी हैं? तो बताइए। तो जो इसमें ऑप्शन डी है पानी, तो ये पानी के सभी अनेकार्थी है, ठीक है, मतलब याद रखें अनेकार्थी शब्द हैं। आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर बयालीस है और आपसे पूछा गया है कि बताइए जो है विधि के इन अनेकार्थी शब्दों में एक गलत है, ठीक है, उसे चयनित कीजिए। तो जो चयनित करना जो सबसे अलग है, तो जो ब्राह्मण भी होता है, कानून और पद्धति एक श्रेणी में होता है, अवध इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है अमृत शब्द का समानार्थी शब्द कौन सा होता है? तो समानार्थी जो शब्द होता है अमृत का वो होता है पीयूष। तो ऑप्शन नंबर इसमें जो सी है वो आपका राइट आंसर होगा। आइए दोस्तों आगे देखते हैं। यहाँ पर पूछा अर्क का अनेकार्थी नहीं है, तो जो नहीं है वही आपका राइट आंसर होगा। अर्क का, अर्क का देखो यह होता है सूर्य भी होता है, ठीक है, और एक आक पेड़ भी होता है अर्क, ठीक है, और एक होता है प्रकाश किरण। तो जो ज्वाला है ये अर्क का अनेकार्थी शब्द नहीं है। नेक्स्ट कौन सा शब्द पत्र शब्द का अनेकार्थी शब्द नहीं है? पत्र, पत्र देखिए पत्ता भी होता है, ठीक, कागज जो है ये इसमें नहीं आएगा, चिट्ठी और पुष्प, ठीक है, ये आपके राइट आंसर हो गए। तो जो कह रहा है कौन सा नहीं है, तो चिट्ठी भी होगी, पत्ता भी होगा, कागज, जो इसमें डी है ये आपका राइट आंसर है, तो डी होगा, ठीक है दोस्तों। इसका जो 45 नंबर का क्वेश्चन है इसमें डी है, ठीक है, यहाँ पर जो आंसर है ये गलत दिया हुआ है, तो याद रखेंगे। आइए दोस्तों आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 46 है, आपसे पूछा गया कौन सा शब्द फल का शब्द का अनेकार्थी शब्द नहीं है। फल, फल का नहीं पूछा है, तो देखिए परिणाम होगा, ठीक है, फल का, और जो प्रभाव भी पड़ेगा फल का तो प्रभाव भी होगा, और जो रसयुक्त होता है ये भी होगा, लेकिन हल्का नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीवन का एक अर्थ है जिंदगी, दूसरा अर्थ क्या होगा? दूसरा, दूसरा अर्थ जो है पानी होगा। ऑप्शन नंबर जो ए है राइट आंसर है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 48 है, और आपसे पूछा गया है कि बताइए निम्नलिखित शब्दों में, ठीक, घन का अनेकार्थी शब्द नहीं पूछा है, तो घन का नहीं, देखिए बादल भी होता है, घना और हथौड़ा भी होता है, लेकिन घनिष्ठ नहीं होता। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर उनचास है, आपसे पूछा गया है यह शब्द रस का अनेकार्थी शब्द नहीं है, तो कौन सा नहीं है? रस। रस देखिए रस रूप भी होता है, पानी भी मैंने बताया आपको, पानी भी होता है और स्वाद भी होता है, लेकिन पारा ये सबसे अलग है, इस श्रेणी में नहीं आता इन सभी के, तो पारा, पारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपसे पूछा गया है कि बताइए निम्नलिखित शब्दों में स्वर, वर वर का अनेकार्थी शब्द नहीं। वर देखो दूल्हा भी होता है, ठीक है, तो दूल्हा इसमें है नहीं ना, और श्रेष्ठ भी होता है, पति भी होता है, ठीक है, और वरदान भी होता है, लेकिन सुवर्ण नहीं होता है। तो सुवर्ण इसका राइट आंसर होगा। सुवर्ण इसके अनेकार्थी शब्दों में नहीं है, सबसे अलग है, ठीक है, इस श्रेणी में नहीं आता। निम्नलिखित शब्दों में एक अनेकार्थी है, तो कौन अनेकार्थी है? तो जो अनेकार्थी आपसे पूछा है तो कुत्ता, ठीक है, कुत्ता एक क्या है, अनेकार्थी है, तो याद रखेंगे कुत्ता इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट आपसे पूछा गया निम्नलिखित में एक शब्द अनेकार्थी नहीं है, तो कौन नहीं है? सभी ये पत्र भी है अनेकार्थी, दंड भी है, ठीक है दोस्तों, और मुद्रा भी है, लेकिन पुस्तक इसका राइट आंसर है। भक्ति का अर्थ नहीं है, भक्ति, भक्ति देखिए सेवा भी होती है, एक भक्ति होती है, ठीक है, और श्रद्धा भी एक भक्ति होती है, और दोस्तों पूजा भी एक भक्ति होती है, लेकिन कविता इसका राइट आंसर, कविता इस श्रेणी में नहीं आता। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर पूछा गया क्वेश्चन नंबर जो कौन सा है, क्वेश्चन नंबर चौवन है, और आपसे पूछा गया कि बताइए निम्नलिखित अनेकार्थी शब्द का दूसरा अर्थ क्या होगा? तो दूसरा अज अजन्मा, ठीक है, तो क्या होगा, ईश्वर, ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पूछा गया है प्रमत्त और स्वेच्छाचारी, प्रमत्त स्वेच्छाचारी, ठीक है, दूसरा अर्थ बताना है, तो प्रमत्त स्वेच्छाचारी का जो अर्थ होता है वो उन्मत्त होता है, ऑप्शन नंबर जो ए है वो राइट आंसर है। आगे देखिए नेक्स्ट, कनक, कनक का एक अर्थ होता है धतूरा, और कनक का दूसरा अर्थ पूछा है तो उसमें क्या बताया गया है कि दूसरा अर्थ बताइए, तो कनक का एक अर्थ होता है धतूरा, दूसरा अर्थ क्या होता है, सोना, ऑप्शन नंबर डी सही है, ठीक है, तो याद रखेंगे। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सत्तावन आपसे पूछा है, एक का अर्थ नौका है तो दूसरा अर्थ क्या होगा नौका का, ठीक है, तो दो होगा तरणी, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आपसे पूछे एक का अर्थ स्त्री होता है, क्या होता है दोस्तों, स्त्री, तो दूसरा क्या होगा, तो अंगना होगा, ऑप्शन नंबर जो बी है राइट आंसर है। तो स्त्री के दो अर्थ है, ठीक है, अंगना भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया एक का अर्थ एतराज है तो दूसरा अर्थ क्या होगा, तो दूसरा अर्थ जो होता है आपत्ति होता है, क्या होता है दोस्तों, आपत्ति, option number B right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर साठ है और आपसे पूछा गया है एकल सकल का अर्थ क्या होता है, तो एकल सकल का जो अर्थ होता है संपूर्ण और अंश होता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट, कीर शब्द का अर्थ क्या है? कीर, कीर का क्या अर्थ होता है? तोता। ऑप्शन नंबर जो सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि बताइए नग, नग का अनेकार्थी शब्द नहीं है नग का। तो नग क्या होता है? पर्वत भी होता है इसका, और सर्प भी होता है, और सूर्य भी होता है, लेकिन हाथी नहीं होता। हाथी नाग का अनेकार्थी शब्द है, ठीक है, तो याद रखेंगे। मयंद, मयंद, मयंद जो होता है इसका आपको बताना है, मयंद एक होता है बड़ा हाथी, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो याद रखेंगे दोस्तों। यहाँ पे देखिए रसाल का अर्थ पूछा है, रसाल, ठीक है, रसाल, अगर रसाल क्या हो जाएगा पर्यायवाची में आप देखिए आम का पर्यायवाची भी है तो आम इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पे मुड़ेच्छता, मुड़ेच्छता का बताइए अनेकार्थी शब्द में क्या अर्थ होगा? तो मुड़ेच्छा मूर्ख, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए अंक का क्या अर्थ होगा? नहीं है, अंक का अनेकार्थी शब्द नहीं है आपसे पूछा, तो अंक एक संख्या भी होती है, ठीक है, और अंक जो होता है एक गोद होता है, और नाटक का एक भाग भी अंक होता है, लेकिन इसमें जो पृथ्वी दिया गया है ये आप नहीं होता इस श्रेणी में, तो ये पृथ्वी सही होगा। देखिए नेक्स्ट सिक्सटी सेवन पंच, पंच शब्द का अनेकार्थी शब्द नहीं पूछा है, तो पंच का नहीं है, पंच पांच भी होता है इसका अर्थ, ठीक है, और निर्णय करने वाला पंच जो होते हैं वो होते हैं पंच, ठीक है, और ग्राम पंच सरपंच जो होते हैं वो भी पंच होते हैं, लेकिन पंचानन, पंचानन नहीं होता इसका, इस श्रेणी में नहीं आता, तो पंचानन जो इसका राइट आंसर होगा। दोस्तों 68 नंबर देखिए आप क्वेश्चन और इसका आंसर दीजिए। पूछा गया है निम्नलिखित शब्दों में एक का अर्थ क्या होता है? तेल भी होता है, तो किसका अर्थ होता है? तो स्नेह। ऑप्शन नंबर जो सी है ये इसका राइट आंसर है। इसका आंसर दीजिए 69 का पूछा गया है अगला का अनेकार्थी नहीं है, तो अगला, अगला का क्या होगा? अगला का होगा जो होगा आगे वाला या सामने भी होता है इसका अर्थ, और आगामी भी इसका अर्थ होता है अगला का, लेकिन जो दुविधा है ये इसका अर्थ नहीं होता, इस श्रेणी में नहीं आता, ठीक है, तो जो डी है ये राइट आंसर है। आगे देखिए दोस्तों नेक्स्ट आपसे पूछा गया है कि ग्रह विहीन बेघर किस शब्द के अनेकार्थी हैं? बेघर, ठीक है, तो किसके अनेकार्थी हैं? ये अगेह के हैं। ऑप्शन नंबर जो सी है राइट आंसर है। सेवेंटी वन देखिए पाप पातक किस शब्द के अनेकार्थी हैं? तो ये जो पाप पातक हैं ये किसके हैं? ये अघ के हैं। ऑप्शन नंबर जो बी है वही आपका राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट देखिए, यहाँ पर पूछा गया है कि बताइए, आपसे पूछा गया भंवरा, कोयल, सखी किस शब्द के अनेकार्थी शब्द होते हैं? तो ये होते अली के, ठीक है, अली के शब्द होते हैं, अली के अनेकार्थी हैं। भंवरा भी है, कोयल भी है, सखी भी है, ठीक। नेक्स्ट देखिए, कृष्ण, विष्णु और अविनाशी ये किस शब्द के अनेकार्थी हैं? तो ये हैं अच्युत के। ऑप्शन नंबर जो बी है राइट आंसर है। चंद्रमा का देखिए दोस्तों, चंद्रमा का आपसे पूछा है, चंद्रमा का, तो चंद्रमा के कौन से अनेकार्थी हैं? चंद्रमा और शंख और कपूर किस शब्द के हैं? तो ये जो है अब्ज के हैं। ऑप्शन नंबर जो ए है राइट आंसर है। पानी शब्द के जो है, पानी किस शब्द के अनेकार्थी हैं? तो पानी जो होता है वो प्रतिष्ठा भी होता है और पानी जीवन का भी होता है, ठीक है। तो इसमें तो दिया नहीं है, तो प्रतिष्ठा दिया है, तो प्रतिष्ठा इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि बताइए कि विधि, विधि शब्द का अर्थ क्या है? का एक कानून होता है, दूसरा अर्थ पूछा है विधि का, तो दूसरा जो अर्थ होता है वो ब्रह्मा होता है। ऑप्शन नंबर जो ए है वो राइट आंसर होगा। फल, यहाँ पर फल शब्द का अनेकार्थी शब्द नहीं पूछा है, तो देखिए फल का परिणाम भी होता है, ठीक है, और एक अर्थ होता है लाभ और एक अर्थ होता है जो मेवा होता है, लेकिन अर्क जो है इससे अलग है, इस श्रेणी में नहीं आता, ठीक है, तो याद रखेंगे। नेक्स्ट आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 78 है और आपसे पूछा गया है द्विज का अर्थ जो है, द्विज का अनेकार्थी क्या होगा? द्विज देखिए, द्विज होता है दांत का, तो इसमें जो दांत है वो राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अब्ज का अनेकार्थी नहीं पूछा है, तो अब्ज के कौन कौन से होंगे पहले देख लेते हैं। तो अब्ज के जो हो गए वो कमल का होता है, शंख होता है, चंद्रमा होता है, लेकिन वर्षा जो है वो नहीं होता, तो अब वर्षा इसका राइट आंसर है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, खर, खर का पूछा है, खर का अनेकार्थी, तो खर पता है, खर एक होता है, पतवार भी होता है, पतवार दिया नहीं है, गधा भी होता है, गधा है, गधा इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट गो का अनेकार्थी शब्द पूछा है, गो गाय भी होती है इसकी, ठीक है, गाय भी होता है, तो याद रहे माता भी होता है, तो ये सब तो है नहीं है, तो जो इंद्रिय है ये भी इसका सही अर्थ है, तो इंद्रिय इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पर पूछा नाग शब्द का अनेकार्थी नहीं है, हाथी इसी में आता है, नाग शब्द का अनेकार्थी हाथी होता है, ठीक है, पर्वत होता है और सांप भी होता है, लेकिन जो वाणी है ये इसका राइट आंसर, ये इस श्रेणी में नहीं आता। सारंग, सारंग का अनेकार्थी, सारंग, सारंग का अनेकार्थी आपसे पूछा है, सारंग जो होता है वो सिंह का होता है, तो सिंह इसका हो जाएगा right answer, option number B.
आइए दोस्तों, यहाँ पर पूछा गया है रस का नहीं है, तो रस का अनेकार्थी नहीं है तो कौन नहीं है? बादल, ठीक है। और ये जो अर्क है, सत्व है, टौ, ये सब इसी के हैं। अमृत का नहीं है, अमृत का अनेकार्थी, तो देखिए अमृत का स्वर्ग होता है, पारा होता है, और जो होता है जल भी होता है, लेकिन दूल्हा ये वर का होता है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, नेक्स्ट 86 नंबर आपसे पूछा गया है, बताइए तरंग का अनेकार्थी शब्द नहीं है, कौन नहीं है? और तरंग का होता है लहर होता है, लहरी, और उमंग भी होता है, लहर होता है, लेकिन जो पैना है ये इसका राइट आंसर होगा। पैना इस श्रेणी के अंतर्गत नहीं आता है, तो तरंग के, तो याद रखें। धवल का अनेकार्थी पूछा है, धवल एक निष्कलंक होता है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट की बात करते हैं। आपसे पूछा पत्र का अनेकार्थी कौन कौन होता है, तो पत्र एक पत्ता भी होता है, ठीक, एक जल भी होता है पत्र, और एक पर्वत होता है, सॉरी पर्वत नहीं होता है, तो जल पत्ता होता है, यहाँ पर होता है पूछा है, कौन पत्र का अनेकार्थी शब्द है पूछा है, तो पत्ता है, ठीक है, तो याद रखेंगे, ठीक है। जल ये पर्वत नहीं है, ठीक है। बलि, बलि का अनेकार्थी शब्द नहीं है पूछा है, बलि, बलि किसका होता है? देखिए बलि पहले होता क्या, बलि एक कर होता है, एक बलिदान होता है बलि, ठीक है, और एक क्या होता है उपहार होता है, लेकिन मंडल इसका राइट आंसर नहीं है, मंडल इन सभी श्रेणी से अलग है। नेक्स्ट है परिकर, परिकर का अनेकार्थी क्या होगा? परिकर का, तो परिकर का पूछा है, अनेकार्थी शब्द नहीं पूछा है, तो नहीं पे ध्यान देंगे। देखिए नहीं पूछा है तो जो कमरबंद है ये है, समूह है और परिवार है, ये सभी हैं, लेकिन क्षत्रिय नहीं है, क्षत्रिय राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अंक का अनेकार्थी शब्द नहीं है, तो अंक होता है, गोद होता है, संख्या होता है, और दोस्तों चिन्ह भी होता है, लेकिन अंग इसका राइट आंसर होगा, अंग इस श्रेणी में नहीं आता है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, और आपसे पूछा गया कि बताइए प्रश्न संख्या एक और दो में अनेकार्थी शब्द दिए गए हैं, ठीक है, और एक अर्थ शब्द के साथ लिखा गया है, दूसरा अर्थ बताना है, तो दूसरा अर्थ आपको इसमें चयन करना है, ठीक है दोस्तों। देखिए प्रमत्त, प्रमत्त का एक अर्थ है स्वेच्छाचारी, दूसरा अर्थ आपको बताना है, तो दूसरा अर्थ इसमें बताना है, तो दूसरा है उन्मत्त, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। यहाँ पर देखिए कनक, कनक का एक अर्थ धतूरा है, दूसरा अर्थ क्या होता है सोना होता है, ऑप्शन नंबर डी है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट दोस्तों समानार्थी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं, ठीक है, समान अर्थ देने वाला, जो समान अर्थ, बात वही है थोड़ा सा, ठीक है, वे शब्द जो समान अर्थ के कारण दूसरे शब्द का स्थान ले लेते हैं उन्हें समानार्थी शब्द कहते हैं। तो समानार्थी शब्द, ठीक है, कोई भी शब्द होगा, ठीक है, वो समान अर्थ के कारण दूसरा शब्द जो होगा उसका स्थान लेगा, वही समानार्थी शब्द कहलाता है। आइए थोड़ा इस पर थोड़ा सा बात करते हैं दोस्तों, ठीक है। थोड़ा वन लाइनर चलते हैं, फिर इस पर क्वेश्चन करेंगे, तो ये भी जरूरी है, यही इम्पोर्टेंट होता है आपके लिए। अरुण, अरुण के जो क्या होते हैं समानार्थी? सूर्य होता है, सूर्य जो सारथी होता है, और मुम जो कुमकुम होता है, इस अरुण के हैं। अतुल में कौन है? अनोखा आता है, अनुपम आता है और अपूर्व आता है। और अभी बताया ना अंगना, अंगना किसका होता है? स्त्री का, ठीक है। और अभिर्भाव, अभिर अवतरण होता है इसका। और समानार्थी उच्च का क्या होता है? उच्च, उच्च मतलब बड़ा है, ज्येष्ठ है, उठा हुआ है, उच्च है, तो उच्च का होगा, याद रखें ऐसे रिलेट करके। यहाँ पर देखिए उत्कंठा, उत्कंठा, उत्कंठा का समानार्थी जो है वो होता है उत्सुकता, अभिलाषा, ऊर्जा, ऊर्जा है तो शक्ति है, तो ऊर्जा का समानार्थी हम शक्ति हो जाएगा। ऐषणा, ऐषणा का क्या होता है? अभिलाषा। कनक के कौन से होते हैं? कनक सोना होता है, धतूरा और गेहूं भी होता है, तो कनक के समानार्थी गेहूं, सोना, धतूरा हो जाएगा। कुबेर, कुबेर के समानार्थी होता धनराज, क्या होता है? धनराज। और यहाँ पर देखिए किलविश, किलविश का समानार्थी पाप हो जाएगा, तो याद रखना। आइए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट, यहाँ पर पूछा गया किशोर, किशोर शब्द का समानार्थी क्या हो जाएगा? किशोर, किशोर का देखिए, किशोर का तरुण होता है। कोकिला का, कोकिला का पीक, कोयल, श्यामा, ये सभी क्या है? कोकिला के समानार्थी। केहरी, केहर शब्द के समानार्थी क्या होगा? केसरी होगा। और गुस्से का समानार्थी क्रोध होता है, अमर्ष होता है, रोष होता है, ये सब गुस्से के समानार्थी हैं। गेह के समानार्थी सदन होता है, भवन होता है और निकेतन होता है, ये सब गेह के समानार्थी हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों चतुर का पूछा है, चतुर होता है चालाक होता है, तो याद रखेंगे चालाक है, ठीक है, चतुर है तो चालाक है, तो चालाक के हैं ये सभी समानार्थी। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर जल, जल होता है पानी, नीर, अंबु, ये जल के समानार्थी। तरंग के उर्मी होता है, तुरंग का घोड़ा होता है, नाव का समानार्थी होता है तरी, नौका या डोंगी, ये सभी किसके हैं? नाव के। नवजा, नवनीत के ताजा या मक्खन, ये नवनीत का समानार्थी है। निर्वात, निर्वात है बिना हवा वाला, हाँ बिना हवा वाले क्या बोलते हैं? निर्वात, तो निर्वात का समानार्थी है बिना हवा वाला, तो याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए नम्रता का समानार्थी क्या होगा? नम्रता का होता है विनीत, और नृप का समानार्थी भूप या महीप, ठीक है। पनंग का समानार्थी क्या होगा? पनंग होता है उरग, ठीक है। पराजय या माला का समानार्थी होता है हार, क्या होता है? हार। यहाँ पर देखिए पयोधि का समानार्थी क्या होता है? पयोधि समुद्र का होता है, तो याद रखें समुद्र। और प्रयोजन का समानार्थी शब्द यह होता है हेतु, लक्ष्य, उद्देश्य, तो किसके होते हैं? प्रयोजन के।
यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपसे बताया गया है बोध का समानार्थी। बोध होता है अनुभूति, ठीक है, ये अनुभूति का हो गया। यहाँ पर देखिए दोस्तों, सभी को थोड़ा सा ध्यान देंगे, ठीक है। भाव, दर, विचार, अभिप्राय। भाल का क्या होगा? मस्तक होगा। मद का क्या होगा? गर्भ, मद, नशा। मनोहर के क्या होंगे? सुहावना होगा। और मनतव, मंतव्य क्या क्या होगा? सम्मति, ठीक है। मक्खन, जो मखाना, मखाना यहाँ पर पूछा है, मनाखाना क्या होगा? जो होगा तालम मखाना, क्या होगा? ताल मखाना। और मुकुल के समानार्थी होते हैं कली, ठीक है, तो याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए और भी हैं, योगदान, पहले इसको देख लीजिए फिर क्वेश्चन करते हैं। योगदान, योगदान क्या होगा? योग दीक्षा, हाथ बटाना, सहयोगी, ठीक है। विचित्र क्या देखिए, विलक्षण होता है, अनूठा होता है, भिन्न होता है, समझ पा रहे हैं। सर्प, सर्प होता है ब्याल, ठीक है। और विप्र होगा जो होता है ब्राह्मण का होता है। और जब यहाँ पर समानार्थी देखिए ब्रस भानुजा, ब्रस भानुजा का समानार्थी क्या हो? राधा का होता है, तो ये राधा इसका सही होगा, ठीक है। सत्कर्ता का, सत्कर्ता का क्या होगा? सत्कर्ता का जो समानार्थी होता है वो होता है मुस्तैदी, ठीक। सौमित्र का समानार्थी होता है लक्ष्मण, लक्ष्मण इसका राइट आंसर होगा। आगे देखिए यहाँ पर नेक्स्ट, सखा का समानार्थी पूछा आपसे। सखा, सखा होता है मित्र, ठीक है। और शुभेच्छु का होता है शुभाकांक्षी। हिरण का कुरंग हो जाएगा, हाथी का हस्त हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए पार्वती ये महेश्वरी, ठीक। और समानार्थी आपसे बोल रहा है केस का हो जाएगा बाल, ठीक है। द्रव्य का हो जाएगा वित्त, केला का हो जाएगा कदली, ये सभी समानार्थी हैं, ठीक है। केस का बाल, द्रव्य का वित्त और केला का कदली, जोड़ी आपको बताना है। देखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है, बताइए, ठीक है। सुमन का पुष्प हो जाएगा, चार पाई का समानार्थी खटिया हो जाएगा, पाठशाला का हो जाएगा विद्यालय, तो ये समानार्थी हैं, आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए कोप, कोप का रोष किस शब्द के समानार्थी हैं? क्रोध के हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए शब्द की जोड़ी सही है, तो देखिए आपसे पूछा है जो यह है झंडा का क्या हो जाएगा? ध्वज हो जाएगा समानार्थी, और पताका भी हो जाएगा। दांत का देखिए, दांत का दंत हो जाएगा, रदन भी हो जाएगा। चांद का क्या हो जाएगा? राकेश और राशि हो जाएगा। ये सब चांद के हैं, राकेश और राशि।
आइए दोस्तों अब हम करते हैं क्वेश्चन स्टार्ट। ठीक है, पहला क्वेश्चन है इससे, पहला क्वेश्चन है निम्नलिखित शब्दों में कौन सा अतुल का समानार्थी है? तो अतुल का क्या होगा समानार्थी? अनल। ऑप्शन नंबर जो बी है राइट आंसर है। ठीक, नहीं है पूछा है, सॉरी क्या है, नहीं है। तो अतुल का जो समानार्थी है नहीं है, अनोखा होगा, अनुपम होगा, अपूर्व होगा, तो नहीं पूछा है, तो ऑप्शन नंबर जो है बी राइट आंसर होगा। थोड़ा सा ध्यान देंगे नहीं पे, ठीक है। और आप भी क्वेश्चन जब एग्जाम पे जाएंगे तो यहाँ पर पूछा क्वेश्चन अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है, नहीं आपका गलत हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपसे पूछा कि दिए गए विकल्पों में कौन सा विकल्प अंगना शब्द का समानार्थी शब्द है। अंगना किसको बदला है? स्त्री ना, तो स्त्री हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पर देखिए आविर्भाव का समानार्थी पूछा है, आविर्भाव, आविर्भाव का समानार्थी क्या है? तो अवतरण, किस ऑप्शन नंबर डी है राइट आंसर। यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपसे पूछा गया है निम्नलिखित विकल्पों में उत्कंठा के समानार्थी शब्द कौन से हैं? तो कौन से उत्कंठा? उत्सुकता है, अभिलाषा, तो ऑप्शन नंबर जो ए है राइट आंसर है। यहाँ पर देखिए ऊर्जा का समानार्थी शब्द चुनिए, तो ऊर्जा होती है तो शक्ति होती है, तो ऑप्शन नंबर ए सही है। आगे देखिए दोस्तों नेक्स्ट पूछा गया है आपसे क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पूछा गया है कि ऐसणा, ऐसणा का समानार्थी शब्द चुनिए, तो ऐसणा क्या होता है? अभिलाषा, ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है किल्बिष, किल्बिष का समानार्थी, तो किल्बिष जो होता है पाप होता है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए आठ नंबर क्वेश्चन, किशोर का समानार्थी क्या होगा? किशोर, किशोर, तरुण, तरुण, ऑप्शन नंबर ए सही है। ठीक है, नेक्स्ट कौन सा कोकिला का समानार्थी शब्द नहीं है? नहीं पूछा है, तो कोकिला का क्या होगा? पीक होगा, कोयल भी होगा, ठीक है दोस्तों, श्यामा भी होगा, लेकिन जो मधुकरी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर जो बी है राइट आंसर है। आइए देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस, और आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर दस में कि बताइए केहर शब्द का समानार्थी क्या होगा? तो केहर जो होता है वो केसरी का होता है, option number D right answer है। केहर किसका होता है दोस्तों? केसरी का, तो याद रखेंगे। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आपसे पूछा गया है कि बताइए गेह के समानार्थी शब्द कौन से हैं? तो गेह के कौन कौन से हैं आपसे ठीक डिस्कस किया था, तो याद होगा क्या होता है? सदन होता है, भवन होता है और निकेतन होता है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है राइट आंसर है। ये गेह के समानार्थी शब्द होते हैं, तो याद रखेंगे दोस्तों, ठीक है। और आगे देखिए क्वेश्चन नंबर बारह है और आपसे पूछा गया है कि बताइए निम्नलिखित में से चतुर का समानार्थी शब्द नहीं पूछा है, तो चतुर का नहीं है, तो देखिए कौन सा नहीं है, ये जो फुर्तीला होगा चतुर का, और तीव्र बुद्धि भी चतुर का होगा, ठीक है, और हाजिर जवाब ये भी चतुर का है, लेकिन खुदगर्ज नहीं होता। ऑप्शन नंबर ए सही है। जल का समानार्थी शब्द नहीं पूछा है तो जल जल का नहीं पूछा है, ठीक है। पानी, नीर, अंबु ये सब जल के समानार्थी हैं, लेकिन जो नल है ये क्या समानार्थी है? नहीं है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है और आपसे पूछा गया है कि बताइए तरंग शब्द का समानार्थी का चयन करें। तरंग, तरंग किसका होता है? उर्मी। तो ऑप्शन नंबर जो ए है राइट आंसर है। नेक्स्ट, तरंग का समानार्थी शब्द, तो तरंग क्या होता है? घोड़ा भी होता है, तुरंग बोला है, ठीक है। तरंग का तो उर्मी होता है, तुरंग का पूर्ण है तो घोड़ा, तो घोड़ा का समानार्थी शब्द है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है राइट आंसर है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर आपसे पूछे नाव का समानार्थी शब्द निम्नलिखित में से कौन नहीं है, तो पहले तो देखेंगे कौन कौन है, ठीक है। तरी है नाव का, डोंगी भी होता है नाव का, और नौका तो होता ही है, लेकिन जो तरणी है ये नहीं होता है, ठीक है। तो तरणी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे हैं, आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर सत्रह और आपका से पूछा गया नवनीत का समानार्थी निम्नलिखित में से कौन सा है? नवनीत, नवनीत मतलब होता है ताजा मक्खन। Option number B right answer है, ठीक। और नम्रता शब्द का समानार्थी शब्द कौन सा है? तो आपसे डिस्कस किया था जी वन लाइनर में, तो नम्रता का क्या होगा? तो विनीत होगा। ऑप्शन नंबर जो डी है राइट आंसर है। आइए देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर उन्नीस, आपसे पूछा गया है कि बताइए नीचे दिए गए विकल्पों में कौन सा शब्द समानार्थी शब्द है? तो कौन सा शब्द समानार्थी आपसे पूछा है? भूप और जो महीप है, ठीक है, महीप ये समानार्थी है। ऑप्शन नंबर जो बी है यही आपका राइट आंसर है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर बीस में पराजय एवं माला का एक समानार्थी शब्द क्या होगा? तो पराजय और माला, पराजय यहाँ पर देख पा रहे हैं जय, जीत, गल, ठीक है, ये तो होगा नहीं, तो हार होगा, तो हार तो आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इक्कीस में आपसे पूछा गया है पयोधि का समानार्थी शब्द। पयोधि, पयोधि किसका होता है? समुद्र का होता है, तो ऑप्शन नंबर डी सही है। बोध शब्द का समानार्थी शब्द कौन सा होता है? बोध का, तो बोध का कौन सा होगा? अनुभूति। ऑप्शन नंबर जो डी है राइट है। आगे देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेईस में आपसे पूछा गया है कि बताइए भाल का समानार्थी शब्द कौन सा हो जाएगा? तो भाल का जो हो जाएगा मस्तक हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर जो ए है राइट आंसर है। यहाँ पर देखें नेक्स्ट, मनोहर का समानार्थी शब्द पूछा है। मनोहर, तो मनोहर होगा तो सुहावना होगा, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा गया है मंतव्य का समानार्थी शब्द, ठीक है, तो मंतव्य का आपसे पूछा है, तो मंतव्य होगा क्या होता? सम्मति। ऑप्शन नंबर जो बी है राइट आंसर है। यहाँ पर देखिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन, मखाना का समानार्थी शब्द निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा है? मखाना, मखाना क्या होगा? ताल मखाना। ऑप्शन नंबर जो ए है राइट आंसर है।
आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है हमारा और आपसे पूछा गया कि बताइए मुकुल निम्नलिखित में से किस शब्द का समानार्थी है? तो मुकुल का बताना है, मुकुल होता है कली, ऑप्शन नंबर जो सी है राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए कौन सा शब्द योगदान शब्द का समानार्थी नहीं है? तो योगदान का समानार्थी नहीं पूछा दोस्तों, तो हित, ठीक है, और सभी योग दीक्षा भी हो जाएगी, हाथ बटाना भी हो जाएगा, सहयोगी हो जाएगा, लेकिन जो हित है ये योगदान का समानार्थी शब्द नहीं है, तो नहीं पूछा है तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए दोस्तों, आपसे पूछा गया है कि विचित्र है, विचित्र तीन समानार्थी शब्द दिए गए हैं, ठीक है, और एक शब्द समानार्थी नहीं है, उस शब्द का चयन करें, तो कौन सा नहीं है, ठीक है, विचित्र के, तो जो जो क्या बोलते हैं विलक्षण भी होता है, अनूठा और भिन्न, ये तीनों हैं, लेकिन रहस्यमय नहीं है। ऑप्शन नंबर सी सही है। ठीक है, यहाँ पर देखिए विप्र, विप्र का समानार्थी शब्द पूछा गया है, तो विप्र का समानार्थी पूछा गया है तो ब्राह्मण हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी इसका भी राइट आंसर है। आइए देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर इकतीस आपसे पूछा गया है कि बताइए कि वृष भानुजा, वृष भानुजा का समानार्थी शब्द, तो वृष भानुजा राधा को बोलते हैं, तो राधा इसका राइट आंसर हो जाएगा। सतर्कता शब्द का समानार्थी शब्द, ठीक है, कौन सा होगा? तो सतर्कता किसमें होगा? मुस्तैदी, ऑप्शन नंबर जो सी है ये राइट आंसर है। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए सौमित्र, सौमित्र का समानार्थी आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर तैंतीस में, सौमित्र का समानार्थी तो क्या हो जाएगा? लक्षण, लक्ष्मण, ऑप्शन नंबर ए। ठीक, क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, सखा का समानार्थी शब्द सुनिए। सखा, सखा क्या होता है? मित्र होता है, तो ऑप्शन नंबर जो ए होगा राइट आंसर होगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और आपसे पूछा गया है कि बताइए शुभेच्छु, क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, शुभेच्छु का समानार्थी शब्द बताइए, तो शुभेच्छु का होगा शुभाकांक्षी, ऑप्शन नंबर जो ए है राइट आंसर है। नेक्स्ट, हाथी का समानार्थी शब्द कौन नहीं पूछा है, तो नहीं बताना है, तो हस्त हो जाएगा, नहीं है, लेकिन हस्ती होगा, दंती होगा और करी, ये सभी हाथी के समानार्थी शब्द हैं। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आपसे पूछा गया है कि बताइए क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, अनुपयुक्ति समानार्थी शब्द बताइए, ठीक है, जोड़ा पहचानिए, तो किसका अनुपयुक्ति समानार्थी जोड़ा पहचानिए, तो कौन सा होगा? तो जो देखिए बादल और नीर, ठीक है, बादल और नीर राइट आंसर है, तो ऑप्शन नंबर जो ए है यही। देखिए अनुपयुक्ति जो अलग अलग हो, केस का बाल बाल हो जाएगा, ठीक है, ये समान है, और केला का कदली हो जाएगा, द्रव्य का वित्त हो जाएगा, लेकिन बादल का नीर नहीं होता है, तो ये क्या होता है? अनुयुक्ति, मतलब समानार्थी जोड़ा पहचानिए, ठीक है, जो नहीं है।
देखिए क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, कोप और रोष किस शब्द के समानार्थी शब्द हैं? तो कोष और रोष जो हैं वो किसके हैं? क्रोध के। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। आगे देखिए दोस्तों, next question, question number thirty nine है मेरा। आपसे पूछा गया है समानार्थी शब्द का कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो कौन सा जोड़ा सही नहीं है पूछा आपसे। देखिए अम्ब, ठीक है, अम्ब जो है वो ये क, जो कलम है, जो क्या कहते हैं कमल और अम्बु, ये इसके जो है जोड़े नहीं है, ठीक है। यहाँ पे रदन, रदन दांत भी होता है, दंत भी होता है, और पताका होता है, पताका क्या क्या समानार्थी होता है? झंडा होता है और ध्वज होता है। राशि जो राकेश और चांद होता है। लेकिन ये जो आभ है, ये अंबु और जो कमल है, इसके समानार्थी शब्द नहीं है, तो याद रखें। आइए दोस्तों यहाँ देखते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस। आपसे पूछा गया है कि ऐसा शब्द जो उच्चारण और वर्तनी की दृष्टि से समान हो पर उत्पत्ति तथा अर्थ की दृष्टि से भिन्न हो तो क्या कहलाते हैं? तो वो कहलाते हैं समरूप या समोच्चर रहित शब्द, ठीक है, समोच्चर रहित शब्द या समरूप कहलाते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस देखिए, तरुण अरुण, अरुण का समानार्थी शब्द नहीं पूछा है, तो अरुण का नहीं पूछा है तो क्या होगा? बिंबा या फल, ठीक है, ऑप्शन नंबर जो डी है ये राइट आंसर है। तो अरुण के सूर भी होता है, कुमकुम भी होता है, सूर का सारथी भी होता है, तो बिंबा फल इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर दोस्तों आपसे पूछा गया क्वेश्चन नंबर बयालीस, निम्न में से कौन सा उच्च का समानार्थी नहीं है? तो नहीं पूछा है। देखिए उच्च का क्या होगा? बड़ा होगा, ज्येष्ठ होगा, उठा हुआ भी होगा, लेकिन टीला नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस देखिए, कनक का समानार्थी नहीं है, तो कनक एक धतूरा भी होता है, ठीक है, और कनक का अर्थ सोना भी होता है और गेहूं भी होता है, लेकिन मक्का नहीं होता है, ठीक है, समानार्थी शब्द, तो याद रखेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पर समानार्थी शब्द लिख लिखिए, आपसे पूछा गया है किसका? कुबेर का। तो कुबेर का समानार्थी क्या होगा? धन राज होगा। चतुर का पूछा है, चतुर क्या होगा इसमें? चालाक होगा, ठीक, समानार्थी। आगे देखिए दोस्तों नेक्स्ट देखिए सभी जो प्रश्न हैं सभी आए हुए प्रश्न हैं, ठीक है, किसी न किसी एग्जाम में। यहाँ पर देखिए दोस्तों गुस्से का समानार्थी नहीं पूछा है, तो देखिए गुस्से का क्या होता है? क्रोध होता है, आमर्ष होता है, रोष होता है, लेकिन अपकर्ष नहीं होता है, तो अपकर्ष इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहले निर्देश पढ़िए, आपसे निर्देश में कहा क्या है, ठीक है, प्रश्न संख्या में शब्द के अर्थ विकल्प दिए गए हैं और इसमें कोई एक विकल्प गलत है, अर्थात शब्द का अर्थ नहीं है, उस विकल्प का चयन करना है। तो गलत का चयन करना है। यहाँ पर पूछा गया है तक्षक, तक्षक का अर्थ नहीं है तो कौन सा अलग है? तो तक्षक बढ़ई भी होता है, सूत्रधार और कर्म विश्वकर्मा जो शिलान्यास होता है, ये इसका राइट आंसर होगा, ये सबसे अलग होगा, ठीक, यही आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो है अड़तालीस है, आपसे पूछा गया निर्वात का समानार्थी। निर्वात क्या होता है? बिना हवा वाला ना, तो बिना हवा वाला, तो ऑप्शन नंबर ऐसे ही सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बिना हवा वाला, ठीक है। पनंग का समानार्थी पूछा, पनंग का, पनंग का समानार्थी क्या हो जाएगा? उरग, ऑप्शन नंबर ए। आइए दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर पचास है मेरा, आपसे पूछा गया है प्रयोजन का समानार्थी शब्द नहीं है पूछा है, तो नहीं नहीं है, कौन सा नहीं है? देखिए हेतु होता है, उद्देश्य होता है, लक्ष्य भी होता है, लेकिन नियोजन नहीं होता है, ठीक है। भाव का समानार्थी शब्द नहीं है, भाव का क्या हो जाएगा दोस्तों? दर होगा, अभिप्राय भी होगा, विचार भी होगा, लेकिन भवन, भवन सबसे अलग होगा, भवन इसके श्रेणी में नहीं आता, तो भवन समानार्थी शब्द नहीं होगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट देखिए, क्वेश्चन नंबर जो बावन है, कहा गया मंद, मद, मद का समानार्थी शब्द नहीं है पूछा है, तो मद नहीं है तो क्या है? शिथिल नहीं है, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट आपसे पूछा गया है विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्दों का सही समानार्थी शब्द बताता हो, तो उसका आपको चयन करना है क्वेश्चन नंबर जो है तिरपन में, तो कौन सा सही होगा? तो सर्प, सर्प का पूछा है तो सर्प का जो राइट आंसर है समानार्थी वो होता है ब्याल, ठीक, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवन है और आपसे पूछा गया कि बताइए, क्या पूछा है कि उस विकल्प का चयन कर, करें जो दिए गए शब्द का सही समानार्थी शब्द है। हिरण का पूछा है तो हिरण किसका हो जाएगा? कुरंग हो जाएगा। हिरण का समानार्थी क्या हो जाएगा? कुरंग, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर पचपन, समानार्थी जोड़ी को स्पष्ट कीजिए। समानार्थी पर्वत, पर्वत किसका हो जाएगा? महेश्वरी। ऑप्शन समानार्थी जोड़ी बताना है, तो ऑप्शन नंबर जो ए है ये राइट आंसर है। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर जो हमारा छप्पन नंबर क्वेश्चन है, सिक्सटी फिफ्टी सिक्स नंबर, आपसे पूछा समानार्थी शब्द की जोड़ी नहीं पूछी है, तो सुमन पुष्प का हो जाएगा, ठीक है, चारपाई खटिया हो जाएगा इसका समानार्थी, और जो पाठशाला ये विद्यालय का समानार्थी हो जाएगा विद्यालय, लेकिन निशा और निशाचर ये इसके राइट आंसर है, ठीक।
याद रखेंगे। अब आइए दोस्तों शब्दार्थ के बारे में बात करते हैं, ठीक है। इसके बारे में फैक्ट जानते हैं, उसके बाद फिर हम क्वेश्चन पर चर्चा करेंगे। शब्दार्थ देखिए, सत्यवादी, सत्य को बोलने वाला, ठीक है। शब्दार्थ के बारे में, शब्द और अर्थ, शब्द का अर्थ क्या होगा उसी को हम शब्दार्थ बोलते हैं। तो एक नज़र इस पे डालते हैं। देखिए सत्यवादी, सत्य को बोलने वाला को सत्यवादी कहते हैं। भलाई करने वालों को परोपकारी कहते हैं। किए गए उपकार को मानने वाला क्या होता है? कृतज्ञ होता है, ठीक है। मान भंग और बेइज्जती और तिरस्कार जो है करता है उसे अपमान कहते हैं। नीच या अधम के लिए जो शब्द होता है वो निष्कृष्ट होता है, तो ठीक है, याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों, नेक्स्ट आपसे पूछे कि ये किए गए उपकार को ना मानने वाला, तो ये होता है कृतघ्न, ठीक। धरती, पृथ्वी, भू, ये होता है अवनी। चंद्रमा का क्या होगा? ये होगा भृंगांक, क्या होगा? मृगांक होगा। जिसका कंठ नीले रंग का हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? नीलकंठ, ठीक है, तो नीलकंठ अर्थ होगा उसका। यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है कि बताइए, यहाँ पर देखिए किसी दूसरे की वेदना है, वेदना मतलब दुख में सहभागी बनाना क्या होता है? संवेदना, ठीक है। अपना अनुभव, इसका क्या होगा? स्वानुभूति। विवेक रहित या ना समझ या अविकारी, इसके लिए जो शब्द होगा वो होगा अविवेक, ठीक है। दूसरे के हाथ देने वाले को बोलते हैं हस्तांतरण, क्या होता है? हस्तांतरण, ठीक है। यहाँ पर देखिए किसी पद के अंतिम अक्षर से नया पद आरंभ करने वाला यह होता है अंत्याक्षरी, ठीक। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है कनक, कनक के अर्थ क्या होते हैं? एक होता है सोना, एक होता है धतूरा, ठीक। सरस, रस से युक्त मृदु, इसको बोलते हैं सरस। और चंद्रमा, चंद्रमा जो होता है वो शासंक, शासांक होता है, ठीक। वाङ्मय, वाङ्मय जो होता है वाणी का विकार करने वाला। आजात शत्रु, जिसका कोई शत्रु ना हो उसे आजात शत्रु बोलते हैं। यहाँ पर देखिए व्यसन, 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 व्यसन क्या होता है? बुरी आदत या लत या दुराचरण, ठीक है। अंशु, अंशु होता है सूर्य, किरण, वस्त्र। वैध का अर्थ क्या होता है? कानूनी दृष्टि से मान्य। परोक्ष का अर्थ जो आंखों के सामने ना हो या आंखों से ओझल हो, ठीक है, गैर हाजिर में हो, उसे कहते हैं परोक्ष। युगल, युगल दो समूह, ठीक है, दो समूह क्या बोलते हैं? युगल बोलते हैं। तो इसका क्या अर्थ हो जाएगा? युगल, दो समूह को युगल बोलते हैं। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट, अंबर। अंबर मतलब क्या होता है? आकाश, नभ, अभ्र, ठीक है। अंबर के क्या अर्थ होते हैं? आकाश होता है, नभ होता है, अभ्र होता है। दिगंबर के क्या होता है? नंगा होता है, दिगंबर नंगा या नग्न, ठीक है, वस्त्रहीन दिगंबर के अर्थ होते हैं। अव्यय के, अव्यय के क्या अर्थ होते हैं? अच्छे होता है, नित्य होता है, व्यय न होना, विष्णु और शिव। स्मर, स्मर का अर्थ क्या होता है? याद होता है। और स्मृति कामदेव। कुलिश, कुलिश का अर्थ वज्र, हीरा, कुठार, तो याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि वाजिर, वाजिर का क्या होगा? आंगन होगा, शरीर होगा, वायु होगा, इंद्र, विष्णु होगा। थोड़ा सा शोर आ रही दोस्तों, ठीक है, थोड़ा मैनेज करेंगे आप लोग। अस्तेय, अस्तेय का अर्थ क्या होगा? चोरी ना करना, ठीक। और अतिथेय, अतिथि का सत्कार करने वाला अतिथेय होता है। असन, असन होता है भोजन, ठीक। जिजीविषा, जीने की चाह रखने वाला को जी जिजीविषा कहते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए पोषक, क्या हुआ? पोषक, पोषक होता है परिधान, ठीक। अंतापुर, घर या महल का भीतरी भाग जिसमें स्त्रियां रहती हैं उसे क्या बोलते हैं? अंतःपुर, ठीक। यहाँ पर देखिए अग्नि संबंधी या एक दिशा, उसे कहते हैं अग्नेय। अलकेश किसे कहते हैं? इंद्र को, ठीक है। हंस सुता किसे कहते हैं? यमुना को, ठीक है। तो हंस सुता किसका अर्थ है? यमुना का। यहाँ पर देखिए आशीर्वाद, आशीर्वाद यह होता है आशीर्वचन, आशीष, मंगल कामना, ठीक है। व्यवहारिक का अर्थ क्या होता है? व्यवहार या योग्य, व्यवहार योग। महाराज का अर्थ महाराज होता है। वरिष्ठ का अर्थ सर्वाधिक या शक्तिशाली होता है। ब्रह्मा का अर्थ सच्चिदानंद स्वरूप जगत का मूल तत्व या ईश्वर या परमात्मा, ये होते हैं ब्रह्मा के अर्थ, ठीक, याद रखेंगे। आइए दोस्तों अब हम बात करते हैं, यहाँ पर आपसे पूछा गया है क्या है यहाँ पर हरितमा। हरितमा का अर्थ क्या होता है? हरापन या हरियाली, ठीक है। साहित्यिक अर्थ साहित्यिक संबंधी होता है। प्रदर्शनी का अर्थ होता है नुमाइश या नाज, नाज जो होगा नज़ारा होता है। क्या होता है प्रदर्शनी का? नुमाइश या नज़ारा। और आगामी का अर्थ क्या होता है? आने वाला, ठीक है, भविष्य में होने वाला, ये होते हैं आगामी।
तो समझ पा रहे होंगे दोस्तों। यहाँ पर देखिए उत्थान, उत्थान के अर्थ क्या होते हैं? उत्थान शब्द के अर्थ होते हैं उठना, वृद्धि और उन्नति, ठीक है। कनिष्ठ, कनिष्ठ का अर्थ क्या? छोटा या अवर, अवर भी होता है। या धवल, धवल का अर्थ देखिए उजला भी होता है, सफेद होता है, निर्मल होता है, स्वच्छ, तो ये धवल के अर्थ हैं। मधुर, मधुर का अर्थ क्या होता है? मीठा। कि स्थावर का अर्थ क्या होता है? स्थिर या स्थायी या पर्वत भी होता है, क्योंकि पर्वत भी स्थायी है, तो याद रखेंगे। देखिए यहाँ पर और भी हैं। सविता, सविता का क्या अर्थ होता है दोस्तों? सविता का अर्थ होता है सूर्य या आदित्य। अनल का अर्थ आग या अग्नि। सुता का अर्थ क्या होता है? सुता पुत्री भी होती है, बेटी भी होती है। रम्य, रम्य का जो अर्थ होता है रामणीय होता है, ठीक। और तरंग का अर्थ, तरंग के अर्थ क्या होते हैं? पानी की लहर, हिलोर, मौज और उमंग, ये किसके होते हैं? तरंग के। आइए दोस्तों नेक्स्ट यहाँ पर देखिए आस्तिक। आस्तिक का अर्थ क्या होता है? वे वेद में विश्वास जो रखते हैं उन्हें हम वास्तिक कहते हैं। तो वास्तिक का अर्थ क्या होता है? जो वेद में विश्वास रखते हैं या ईश्वर पर विश्वास करते हैं उन्हें हम आस्तिक कहते हैं। अच्युत का अर्थ क्या होता है? अटल, ठीक, अटल या स्थिर, वो होता है अच्युत। सील का अर्थ नैतिक आचरण और व्यवहार, ठीक है, ये सील के अर्थ हैं, तो याद रखेंगे। सदाशय, उच्च विचारों वाला या सज्जन, ठीक, ये होते हैं सदाशय, इसका अर्थ होता है। और परिणय का क्या होता है? विवाह या शादी, विवाह या शादी, तो याद रखेंगे। यहाँ पर देखिए और सारे दिए गए हैं दोस्तों। यहाँ पर रजत, रजत के क्या होता है? चांदी होता है, ठीक है। मृदु, मृदु कोमल या मुलायम। दिव्य का क्या होता है? लौकिक, अति सुंदर, भव्य, ठीक है दोस्तों, ये दिव्य के अर्थ होते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा देखिए दोस्तों, यहाँ पर अद्वितीय, अद्वितीय किसको बोलते हैं? अर्थ, अर्थ क्या होता है? अनुपम। अंत का अर्थ क्या होता है? समाप्त। विवाद का अर्थ क्या होता है? दुख होता है विवाद में, ठीक है। अवसाद भी होता है और उदासी भी होती है। ग्लानि का अर्थ क्या होता है? दुख होता है। परोपकारी का अर्थ क्या है? दूसरों के हित का काम, ये परोपकारी कहलाता है। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पर अंक, अंक, अंक क्या, क्या अर्थ होते हैं? अंक, अंक होता है गोद, चिन्ह या संख्या भी होती है, ठीक। अंक, अग, अग का अर्थ क्या क्या होता है? जो कुछ भी नहीं जानता वो क्या होता है? अग, ठीक है। और अंकुरब क्या होते हैं? अंकुरब को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? तो अंकुरित होना, ठीक है। अवली और अविल का अर्थ क्या होता है? अवली और अविल का अर्थ यह होता है पंक्ति, ठीक है, अवली। और अविल का अर्थ होता है गंदा, ठीक है। अप्रीतम, अप्रीतिम, जो अप्रीतिम होता है इसका अर्थ पूछा है, ये बेजोड़ होता है, ठीक।
अरण चंद्रिका मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो होता है निष्प्रयोजन पदार्थ। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपसे पूछा गया है नेक्स्ट, ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पर अंधेर नगरी का अर्थ अन्याय की जगह। अब्ज का अर्थ कमल और चंद्रमा होता है, और आँच का अर्थ क्या होता है? गर्मी होता है, लपट होता है, हानि होता है। तो याद रखेंगे। आत्म श्लाघा क्या होता है? आत्मश्लाघा का शब्द अर्थ क्या होता है? तो आत्मश्लाघा का जो अर्थ होता है वो अपनी प्रशंसा करने वाला, ठीक है। अशक्ति, अशक्ति का अर्थ पूछा है, अनुराग होगा। उपत्यका का अर्थ होगा पर्वत के पास की जो भूमि होती है उसे बोलते हैं उपत्यका, ठीक। उपत्यका का अर्थ होता है पर्वत की पास की भूमि। ओटना और औटना का अर्थ क्या होगा दोस्तों? ओटना और औटना, तो ओटना, ओटना का होता है बिनौले, ठीक है, अलग करना, और जो औटना होता है वो होता है खौलाना, ठीक है। जैसे हम लोग दूध को खौलाते हैं तो औटते हैं ना, वो होता है खौलाना। तो औटना का अर्थ होता है खौलाना। यहाँ पर देखें कपट और कपाट, कपट का अर्थ होता है धोखा देना और कपाट होता है दरवाजा। तो याद रखें कक्ष, कक्ष का अर्थ पूछा है तो कमरा होता है और काख भी होता है, ठीक है। काकू का अर्थ पूछा है तो काकू होता है व्यंग, ठीक। यहाँ पर देखिए कृतघ्न, कृतघ्न का अर्थ पूछा है अहसान या फरामोश, तो अहसान फरामोश जो होता है वो होता है कृतघ्न। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट है गणना और गढ़ना, ठीक, गणना और गढ़ना शब्द युग में सही अर्थ बताना। तो गणना होता है गिनती और गढ़ना होता है चुभना, ठीक है, अलग अलग अर्थ हैं। यहाँ पर देखिए गूंधना और गूंथना, तो गूंधना होता है सानना और गूंथना जो होता है, गूंथना होता है परोना, ठीक है, पिरोना, पिरोना। गो का अर्थ क्या होता है? गाय होता है, नदी होता है, इंद्रिय होती है। गयंद, गयंद का अर्थ क्या होता है? बड़ी हाथी। जटिल का अर्थ होता है पेचीदा, ठीक। जड़ का अर्थ पूछा है, मूल होता है, कारण होता है, मूर्ख होता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट टुक टूक, ठीक है, टुक टूक, टुक होता है थोड़ा और टूक होता है टुकड़ा, समझ पा रहे हैं, टुक टूक। यहाँ पर देखिए निम्न में से न कौन से शब्द का अर्थ हिंदी और अंग्रेजी में भिन्न होता है? तो हिंदी में और अंग्रेजी में भिन्न आपसे पूछा गया है। तो जो डुंगरी है, डुंगरी हिंदी में इसका अर्थ होता है पहाड़ी, और लेकिन अंग्रेजी में इसका अर्थ क्या होता है? मोटा सूती कपड़ा। तो याद रखेंगे, तो डुंगरी का अर्थ हिंदी में अलग और अंग्रेजी में अलग होता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों एक का अर्थ क्या है? तैल भी है, किसका? स्नेह का।
द्रोण का अर्थ क्या होता है? द्रोण, द्रोणाचार्य या कौवा, ठीक। लहर का अर्थ पूछा है, लहर का तरंग होता है, हिलोर हो रहा है और बीची होता है, तो ये लहर के अर्थ हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, दीन और दिन, दिन और दीन का अर्थ हो, ये दिन का और दीन का, दिन होता है एक दिवस और दीन होता है गरीब, ठीक है। पक्ष का अर्थ होता है पंख और और, ठीक है। पानी का अर्थ, पानी का होता है वन, ठीक है। पतवार, पतवार का यहाँ पर वन बताया गया है कर्ण, ठीक है। पुष्पर, पुष्कर का यहाँ पर क्या बताया गया है अर्थ? सरोवर, ठीक है। पनही का अर्थ क्या बताया? जूता, ठीक। और प्रागैतिहासिक का अर्थ क्या होता है? लिखित इतिहास के पहले का इतिहास, ठीक है, तो उसको कहते हैं प्राग ऐतिहासिक। यहाँ पर देखिए दोस्तों, नेक्स्ट है प्रायोगिक शब्द के लिए अर्थ व्यंजक है, तो यह है जिसका नित्य प्रयोग किया जाए। फूल का अर्थ क्या बताया गया? पुष्प। बलि और बलि, ठीक, बलि और बलि का अर्थ, बलि होता है बलिदान देना और बलि होता है वीर, ठीक है। भूडोल, भूडोल का होता है जल जला, ठीक है। मनुजात और मनुजाद, मनुजात होता है मानव और मनुजाद होता है राक्षस, ठीक है। तो यहाँ देखिए मूर्चेता, मूर्चेता का अर्थ क्या होता है? मूर्ख, ठीक, याद रखेंगे। आइए दोस्तों यहाँ पर देखिए नेक्स्ट आपसे पूछा गया है कि भाषा याच्छिक संकेत, इसका अर्थ क्या होता है? तो ये होता है ऐच्छिक। रसाल आम होता है इसका अर्थ। वर्ण का अर्थ होता है अक्षर, रंग, जाति। विरासत का अर्थ क्या होता है? पुरखों से प्राप्त हुई जो विरासत होती है उसे होते हैं विरासत, जो पुरखों से मिलती है। यहाँ पे देखिए वनिता का अर्थ क्या होगा? वनिता का प्रयोग किस अर्थ में होता है? तो स्त्री के अर्थ में होता है। सारंग का अर्थ पपीहा, कामदेव, राजहंस, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों नेक्स्ट शंकर, शंकर का पूछा गया है यहाँ पर, बताइए शंकर किसे कहते हैं? दो शब्दों, जो दो भाषा के शब्दों से मिलकर बना होता है शब्द, उसे हम शंकर कहते हैं, ठीक है, दो भाषाओं से, जैसे बैलगाड़ी, ठीक। यहाँ पर देखिए श्वेत और स्वेद, श्वेत का होता है सफेद, श्वेत का होता है पसीना। शोध का अर्थ आपसे पूछें तो अनुसंधान होता है और रित का अर्थ होता है सत्य। तो दोस्तों यहाँ पर देख पाए हैं। आइए दोस्तों अब हम करते हैं क्वेश्चन के माध्यम से रिवीजन करते हैं, तो आप लोग यहाँ पर कर भी पाएंगे। अब हम क्वेश्चन के माध्यम से रिवीजन करते हैं, तो आइए दोस्तों रिवीजन करते हैं। देखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है अरण्य, ठीक है, अरण्य होता है चंद्रिका, अरण्य चंद्रिका, तो इसका जो अर्थ है क्या होगा? निष्प्रयोजन पदार्थ, ऑप्शन नंबर सी है। अंधेर नगरी का अर्थ क्या होगा? तो अन्याय की जगह, ऑप्शन नंबर बी सही है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द गो का अर्थ नहीं है? तो गो का अर्थ नहीं है तो देखिए गाय होता है, इंद्रिय होता है और नदी भी होता है, लेकिन गज नहीं होता है, तो गज इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए गयंद शब्द के लिए सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ व्यंजक विकल्प चुनिए। तो किसके लिए? गयंद। गयंद होता है एक बड़ा हाथी, तो ऑप्शन नंबर जो है ए राइट आंसर है। यहाँ पर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है आपसे कि बताइए निम्नलिखित शब्दों में से एक का अर्थ तेल है भी है, किसका है? स्नेह का, तो option number C right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शब्द का अर्थ लहर नहीं है? तो लहर यहाँ पहुंचे, देखिए हिलोर भी होता है, तरंग भी होता है, ठीक है, और बीची भी होता है, लेकिन जो दुकूल है ये इसका राइट आंसर है, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो सेवन है इसका आपसे पूछा गया है कि पानी का भी अर्थ देता है, कौन देता है? तो देखिए जंगल, अरण्य और कानन ये नहीं देते हैं, लेकिन वन जो है पानी का अर्थ देता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है निम्नलिखित शब्दों में एक का अर्थ पतवार भी है, किसका है? तो ये पतवार जो है वो कर्ण का है, ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए आपसे पूछा गया है कि बताइए कि प्रायोगिक शब्द के लिए सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ व्यंजक विकल्प चुनकर लिखें। तो जो प्रायोगिक बोला है आपसे, प्रायोगिक, तो इसके लिए जो होगा जिसका नित्य प्रयोग किया जाए, तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपका राइट आंसर होगा। फूल, फूल समान अर्थ वाले शब्द लिखिए। तो फूल का, फूल जैसे फूल का जो समान अर्थ होता है उसका क्या अर्थ होगा? पुष्प होगा, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। आइए दोस्तों यहाँ पर देखिए बलि और बाली, अभी मैंने डिस्कस किया पहले, तो अब आप बता सकते हैं बलि का अर्थ और बाल, बलि का अर्थ। यहाँ पर बलि और बाली का अर्थ क्या होगा? बलि होता है बलिदान और जो ये वाली बलि है इसका होता है वीर, तो याद रखेंगे ऑप्शन नंबर ए सही है। देखो यहाँ पर देखो मूढ़चेता शब्द के लिए सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ व्यंजन विकल्प चुनिए। तो मूढ़चेता जो होता है मूर्ख होता है, तो ऑप्शन नंबर डी सही है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है क्वेश्चन नंबर तेरह पूछा गया है कि रसाल शब्द का अर्थ क्या होगा? रसाल आपको सभी को पता होगा, रसाल जो होता है वो आम का होता है। ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सारंग का अर्थ नहीं है? तो सारंग का अर्थ नहीं पूछा है आपसे, तो सारंग का अर्थ नहीं, देखिए पीहा भी होता है, ठीक है, कामदेव भी होता है और शहद भी होता है, वो राजहंस भी होता है, लेकिन शहद नहीं होता। ऑप्शन नंबर जो बी है राइट आंसर है। आगे देखिए दोस्तों, आगे बात करते हैं। आगे है रित का अर्थ है, रित का अर्थ है, देखिए अभी वन लाइन में हमने रिवीजन किया है, रित का अर्थ क्या होता है? तो सत्य होता है। ऑप्शन नंबर ए सही है। अंक का शब्द का अर्थ नहीं पूछा है, तो अंक होता है गोद का होता है, ठीक है, संख्या भी होती है, चिन्ह भी होता है, लेकिन अंग नहीं होता। ऑप्शन नंबर बी सही है। आगे देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, अग का अर्थ पूछा आपसे, तो अग का अर्थ बताना है, तो अग जो कुछ भी नहीं जानता उसे हम क्या कहते हैं? अग, ठीक है। आत्मश्लाघा का अर्थ क्या होता है? आत्मश्लाघा का जो अर्थ होता है क्या होता है? तो आत्मश्लाघा का जो अर्थ होता है अपनी प्रशंसा करना। ऑप्शन नंबर बी सही है। आइए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट, पनही का अर्थ पूछा है, तो पनही का अर्थ आपसे पूछा है तो क्या होगा? जूता होगा। ऑप्शन नंबर सी सही है, ठीक है। अंकुरब को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? तो अंकुरब को कहते हैं अंकुरित होना। ऑप्शन नंबर ए सही है। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लगाते हैं। अवली और अवली का अर्थ पूछा है, यहाँ पर देख पा रहे हैं अवली, अवली का जो अर्थ होता है वो होता है पंक्ति, और अवली का अर्थ होता है गंदा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पर देखें अप्रीतिम, अप्रीतिम का शब्द का अर्थ बताएं, तो अप्रीतिम होता है बेजोड़। Option number C right answer है। सभी अभी मैंने वन लाइनर में डिस्कस किए हैं, तो जितने भी स्टूडेंट सही से वीडियो देखे होंगे वो सभी प्रश्न कर पाएंगे। देखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया अब्ज का अर्थ, तो अब्ज का अर्थ आपसे पूछा गया है तो कमल और चंद्रमा होगा, तो ऑप्शन नंबर सी सही है। आँच का अर्थ आपसे पूछा है तो आँच का अर्थ होता है गर्मी, लपट, हानि, तो option number C right answer है। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 है और आपसे पूछा गया है असक्त शब्द का अर्थ क्या होता है? असक्त अनुराग होगा, तो ऑप्शन नंबर ए सही है। देखिए ओटना और औटना का अर्थ पूछा है, तो ओटना का जो अर्थ होता है वो होता है बिनौले अलग करना मतलब, और जो इस वाले औटना का अर्थ होता है होता है खौलाना, तो खौलाना यहाँ पर है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। आइए दोस्तों आगे देखते हैं।
कपट और कपाट, कपट यहाँ पर पूछा क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, कपट, कपट का अर्थ होता है दोस्तों धोखा और कपाट का अर्थ होता है दरवाजा। तो ऑप्शन नंबर जो ए है राइट आंसर है। यहाँ पर देखिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, कक्ष का अर्थ पूछा है। कक्ष होता है कमरा और कांख, इसका अर्थ होगा, तो ऑप्शन नंबर डी सही है। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। आपसे पूछा गया दिए गए विकल्पों में से कृतघ्न का अर्थ दर्शाता है, सही विकल्प चुनिए। तो कृतघ्न जो होता है वो होता है एहसान फरामोश, ठीक, ऑप्शन नंबर जो बी है यही राइट आंसर है। नेक्स्ट है गणना और गढ़ना शब्द युग्म के सही अर्थ भेद का चयन करें। तो जो गणना होती है वो होता है दोस्तों गिनती, और जो गढ़ना होता है वो चुभना होता है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है यही आपका राइट आंसर है। आगे देखिए दोस्तों, आपसे पूछा गया है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो है थर्टी वन, ठीक है, पूछा है आपसे क्या गूंधना और गूंथना। तो गूंधना जो होता है वो होता है क्या होता है सानना, और जो गूंथना होता है वो पिरोना होता है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है ये आपका राइट आंसर है। यहाँ पर देखिए जटिल, जटिल का अर्थ क्या है? तो जटिल का अर्थ है पेचीदा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा पेचीदा। नेक्स्ट यहाँ पर आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, जल जड़ का अर्थ, जड़ जड़ का अर्थ पूछा है, मूल होगा, कारण होगा, मूर्ख, ये तीनों किसके हैं? जड़ के अर्थ हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखिए आप, टुक और टूक, टुक टुक का अर्थ होता है थोड़ा और टूक का अर्थ होता है टुकड़ा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है पैंतीस नंबर, बस दो मिनट और रुकिए। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, आपसे पूछा है कौन से शब्द का अर्थ हिंदी और अंग्रेजी में भिन्न होता है? तो क्या होता है डुंगरी का, ठीक है, डुंगरी। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। द्रोण का अर्थ क्या होगा आपसे पूछा, द्रोण, तो द्रोण होता है का अर्थ होता है एक द्रोणाचार्य होता है और इसका अर्थ कौवा भी होता है। तो ऑप्शन नंबर जो ये सी है ये आपका राइट आंसर होगा। आगे देखिए दोस्तों, पूछा गया है यहाँ पर सैंतीस नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा है यहाँ पर दिन, दिन और दीन का अर्थ क्या होता है? तो दिन का अर्थ होता है दिवस और दीन का अर्थ होता है गरीब। तो किस ऑप्शन में सही है? ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपका राइट आंसर होगा, दिवस और गरीब।
आगे देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर अड़तीस दिया गया है, आपसे पूछा है परिभाषित शब्द वे हैं जो किसी क्षेत्र विशेष में एक निश्चित और परिसीमित अर्थ को प्रकट करते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो सी है ये राइट आंसर है। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पक्ष का अर्थ पूछा है, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, पक्ष, पक्ष का अर्थ होता है पंख और और, तो ऑप्शन नंबर ए सही है। पुष्कर का अर्थ बताइए, पुष्कर, पुष्कर, पुष्कर का अर्थ क्या होगा? पुष्कर का सरोवर, ऑप्शन नंबर डी सही है। आगे देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर भुडौल, भुडौल का अर्थ पूछा है, तो भुडौल का अर्थ क्या होगा? तो भुडौल को होता है जल जला, ऑप्शन नंबर जो डी है सही आंसर है, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो है आपसे पूछा है बयालीस नंबर क्वेश्चन, मनुजात और मनुजाद, इसका अर्थ बताइए। तो मनुजात का अर्थ होता है मानव और मनुजाद का अर्थ होता है राक्षस, तो ऑप्शन नंबर जो सी है ये राइट आंसर है, ठीक है, याद रखेंगे। आइए देखिए यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन नंबर आपसे पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर जो है तैतालीस है और इसका पूछा गया है भाषा यादृच्छिक संकेत है, तो किसका है? ऐच्छिक का, ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट, वर्ण का अर्थ नहीं पूछा है, तो वर्ण का अर्थ नहीं है तो अक्षर होता है, जाति होती है, रंग होता है, लेकिन सुंदर जो होता है वो वर्ण का अर्थ नहीं होता है, तो याद रखेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, आपसे पूछा गया है कि श्वेत और स्वेद का अर्थ क्या होगा? तो श्वेत होता है क्या होता है? सफेद, और स्वेद होता है पसीना, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर छियालीस है, शोध, शोध का अर्थ क्या होता है? तो शोध का अर्थ होता है अनुसंधान, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए उपत्यका, उपत्यका का अर्थ पूछा है, तो उपत्यका का अर्थ क्या होगा? पर्वत के पास की भूमि, तो ऑप्शन नंबर ये जो डी है ये आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है काकू शब्द का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ कौन सा होगा? तो काकू के लिए जो होगा वो व्यंग होगा, ऑप्शन नंबर जो डी है ये आपका राइट आंसर है, ठीक है। यहाँ पर देखिए दोस्तों नेक्स्ट है क्वेश्चन, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है इन शब्दों में कौन सा शब्द हिंदी शब्दकोश में सबसे अंत में आता है? तो कौन सा सबसे अंत में आता है? तो आता है कृशानु, ठीक, तो ऑप्शन नंबर जो है सॉरी कृशानु नहीं है, क्या होगा दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्न शब्दों में, इन शब्दों में कौन सा शब्द हिंदी शब्दकोश में सबसे अंत में आएगा? तो कौन सा हिंदी शब्दकोश में सबसे अंत में आएगा? वो आएगा क्लियो, ऑप्शन नंबर जो ए है यहाँ पर देखें, ठीक है, वाह, ठीक है, तो सबसे अंत में आएगा।
तो याद रखने, यहाँ पर देखिए प्रागैतिहासिक का अर्थ क्या होता है? प्रागैतिहासिक, तो प्रागैतिहासिक का जो अर्थ होता है वो लिखित इतिहास के जो पहले का अर्थ होता है। तो ऑप्शन नंबर जो ये डी है ये आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर आपसे पूछा गया है क्वेश्चन नंबर इक्यावन, ठीक है दोस्तों, विरासत का अर्थ, विरासत मतलब होता है पुरखों से प्राप्त हुआ जो होता है उसे हम विरासत कहते हैं। नेक्स्ट है वनिता का प्रयोग किस अर्थ में होता है? वनिता होता है स्त्री, ऑप्शन नंबर बी। आगे देखिए नेक्स्ट तिरपन में दोस्तों आपसे पूछा गया है कि बताइए संकर शब्द किसे कहते हैं? संकर, संकर शब्द किसे कहते हैं आपसे? तो दोस्तों संकर दो भाषा के शब्दों से मिलकर बना शब्द संकर कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है ये राइट आंसर है दोस्तों। तो दोस्तों आपको पसंद आई होगी दोस्तों ये क्लास। अगर दोस्तों मेरी क्लास ये आपको सभी को पसंद आई है तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पसंद आई हो तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करें दोस्तों, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसे लगी, आगे वीडियो आपको मिल पाए इसके लिए आपको बताएं कमेंट सेक्शन में कि आपको वीडियो कैसी लगी, ताकि और भी मैं वीडियो आपके लिए लाता रहूं। तो ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में, और इस वीडियो से संबंधित कोई सुझाव अगर आपको देना है तो आप मेरे इस कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। तो दोस्तों कि वीडियो कैसे लगी, आपको अच्छी लगी या नहीं, क्या इसमें त्रुटि है, तो आप जो है इस कमेंट सेक्शन में जो है दोस्तों इसका जो फीडबैक ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आज के लिए सभी दोस्तों को जय हिंद, जय भारत, सभी प्यारे दोस्तों को।